हेलो बच्चों, क्या हाल चाल है भाई। I hope आपके जेईई मेंस के रिजल्ट आ चुके हैं और अच्छे आए होंगे। अगर आपने साल भर अच्छी तैयारी की है तो ज़रूर अच्छा रिजल्ट मिला होगा। तो जो अपनी सीरीज चल रही है IIT JEE ADVANCED के प्रीवियस ईयर्स के 1978 से लेकर और जो लेटेस्ट 2021 तक के अपन सारे सॉल्यूशन बनाएंगे और डिटेल में बनाएंगे, है ना। तो आज मैं बना रहा हूँ जेईई का 1984 का paper का सॉल्यूशन, है ना। तो स्टार्टिंग में मैंने ऐसे ही थोड़ा सा दिमाग में आया कि चलो कुछ तो इंटरेस्टिंग बताते हैं। तो पेट्रोल का जो प्राइस है ना 1984 में, वो पर लीटर जो है 7 रुपये था। आजकल के टाइम में वो लगभग 120 रुपये के आसपास है, है ना। चलो आते हैं paper की तरफ। paper में जितने भी टाइप के क्वेश्चंस हैं उसमें जो आजकल का पैटर्न चल रहा है ना, जैसे one option correct, one और मोर ऑप्शंस करेक्ट, इस टाइप के क्वेश्चंस भी हैं। फिल इन द ब्लैंक्स भी हैं जो कि आजकल नहीं पूछे जाते हैं। ट्रू फॉल्स टाइप कई बार पूछ लेते हैं, और डिस्क्रिप्टिव टाइप का मतलब जिनके आंसर हमको डिटेल में बताने पड़ते थे उस टाइम पर। चलो स्टार्ट करते हैं वन ऑप्शन करेक्ट से। ये जो पहला सवाल है इसमें कुछ ऐसी बातें हैं जो अब जेईई के सिलेबस में नहीं है पर उस दौरान हुआ करती थी। मैंने कोशिश की थोड़ा बहुत उसके बारे में पता करने की, है ना। स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 में लिखा हुआ है select the correct statement from the following. A option देखते हैं, a diode can be used as a rectifier. ये तो हम जानते हैं कि हाँ, डायोड को हम क्या करते हैं, रेक्टिफायर की तरह भी यूज में ले सकते हैं। रेक्टिफायर क्या होता है, जो किसी भी एसी सिग्नल को डीसी में कन्वर्ट करता है, है ना। बी में लिखा हुआ है a triode can not be used as a rectifier. हमको सही ऑप्शन चूज करने थे। ये जो ट्रायोड होता है इसका मैंने एक डायग्राम आपको दिखाने की कोशिश की है। इस तरह की डिवाइस होती है ट्रायोड, वैक्यूम ट्यूब उसको बोलते हैं। और इसके बारे में हम डिटेल में बात इसलिए नहीं कर सकते, दो बातें, एक तो अब सिलेबस में नहीं है ये, दूसरी बात इसके बारे में अगर डिटेल में पढ़ने बैठेंगे तो फिर हमको एक्स्ट्रा बहुत सारी चीज़ें कवर करनी पड़ेगी जो मैं किसी कभी फुर्सत में कवर करूंगा, है ना। तो अभी अपन अपना टारगेट है क्वेश्चन के सही ऑप्शन तक पहुंचना। वैसे तो आंसर आ चुका है और ये सिंगल करेक्ट है तो हम आगे बढ़ सकते हैं, पर फिर भी एक बार देख लेते हैं बाकी ऑप्शंस। ये triode can not be used as a rectifier. तो ट्रायोड जो होता था उसको हम रेक्टिफायर की तरह यूज में ले सकते थे, है ना। तो ये ऑप्शन जो है गलत हो गया। The current in the diode is always proportional to the applied voltage. Diode के बारे में तो हम जानते हैं, ये बोल रहे हैं कि डायोड से फ्लो होने वाला करंट हमेशा अप्लाइड वोल्टेज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, प्रोपोर्शनल होता है, ऐसा नहीं है, है ना।
पहली बात तो रिवर्स बायस में ऐसा नहीं हो पाता है जब डायोड को हम रिवर्स बायस में यूज में लेते हैं, और फॉरवर्ड बायस में प्रोपोर्शनल तो होता है, हम अप्लाइड वोल्टेज को बढ़ाते हैं तो करंट तो बढ़ता है, लेकिन वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं होता। खैर डायरेक्टली लिखा भी नहीं है, पर ये स्टेटमेंट इनका कहना है कि भाई हमेशा सही है, तो रिवर्स बायसिंग के लिए तो ये गलत हो जाएगा, है ना, गलत हो गया। ये linear portion of IV characteristic of a triode is used for amplification without distortion. मैंने जितना इसके बारे में पढ़ा कि हम ट्रायोड को एम्पलीफिकेशन के लिए यूज में लिया करते थे बहुत पहले, जब ट्रांजिस्टर नहीं आए थे मार्केट में, पर उसमें डिस्टॉर्शन काफी होता था। डिस्टॉर्शन का मतलब होता है एक्स्ट्रा नॉइज का मिल जाना, <coughs> उसको बोलते हैं डिस्टॉर्शन। तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया क्योंकि ये बोल रहे हैं विदाउट डिस्टॉर्शन, जबकि डिस्टॉर्शन आ जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। A body is moved along a straight line by machine delivering constant power. है ना, जैसे मान लो कोई बॉडी है, सपोज ये बॉडी, इस पर हम कोई मशीन है जिसके कारण, जिसके द्वारा हम फोर्स एफ लगाते हैं। काम की बात लिखी हुई डिलीवरिंग कांस्टेंट पावर, ये जो पावर इस मशीन के द्वारा इस बॉडी को दी जा रही है ना, वो कांस्टेंट है, ऐसा क्वेश्चन में बताया गया है। तो उन्होंने पूछा distance moved by the body in time is proportional to. हम जानते हैं इंस्टेंटेनियस पावर जो होता है वो होता है F B cos theta. Straight line की बात करेंगे तो फोर्स और वेलोसिटी के बीच का एंगल जीरो हो जाएगा, तो कॉस जीरो वन बन जाएगा, इक्वल्स टू कांस्टेंट। फोर्स को लिख दूँगा मैं मास इंटू एक्सेलेरेशन, एक्सेलेरेशन को लिख देंगे हम <coughs> dv by D T into v equals to constant, यहाँ लिख लेते हैं। यहाँ से आ जाएगा मेरे पास m v d v equals to constant d t, दोनों तरफ इंटीग्रेशन कर देंगे, बिना लिमिट के कर लेते हैं। तो यहाँ से मेरे पास आएगा v square proportional to t की पावर वन, सही बात है। थोड़ी सी जगह बना लेते हैं यहाँ पर। <coughs> मुझे पहुँचना था डिस्टेंस ट्रेवल्ड का टाइम के साथ रिलेशन, मतलब मेरा टारगेट था एक्स और टी के बीच का रिलेशन लाना। मैं यहाँ से रूट लगा दूँगा तो v आ जाएगा some constant times root t. V को लिखूँगा d x by d t, d t को उस तरफ ले जा रहा हूँ, सही बात है, समझ में आ रहा है। दोनों तरफ इंटीग्रेशन कर देंगे बिना लिमिट के। यहाँ आ जाएगा x, वहां आएगा t की पावर हाफ का, तो पावर थ्री बाई टू आएगा। तो जो आंसर होना चाहिए उसमें डिस्टेंस ट्रेवल्ड t की पावर थ्री बाई टू के प्रोपोर्शनल, मतलब सी आंसर आएगा। चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री। ये इलेक्ट्रोस्टैट्स पर बेस्ड, जिसपे थोड़ा बहुत एस एच एम का या ऑसिलेटरी मोशन का बेसिक आपको आना चाहिए। To equal negative charges minus Q are fixed at points zero comma minus A and zero comma A on the Y axis. थोड़ा सा इसको जूम कर लेते हैं। सपोज ये वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस।
है ना। दो इक्वल चार्जेस, माइनस क्यू तो रखा हुआ है भाई कहाँ पर, जीरो कॉमा माइनस ए पर, और प्लस क्यू रखा हुआ है कहाँ पर, जीरो कॉमा ए पर। A positive charge capital Q is released, हमने कैपिटल क्यू चार्ज को रिलीज करा कहाँ से बच्चों, टू ए कॉमा जीरो से, on the X axis. The charge capital Q will, हमको इस चार्ज कैपिटल क्यू के मोशन के बारे में कमेंट करना है। देखो ये तो कंफर्म है कि इस चार्ज पर इन नेगेटिव, इस नेगेटिव चार्ज के कारण अट्रैक्टिव नेचर का फोर्स लगेगा, है ना। ये मैंने थोड़ी सी एक मिस्टेक कर दी, ये दोनों चार्जेस जो रखे थे ना नेगेटिव चार्जेस थे, और इसी कैपिटल क्यू पर ऊपर वाले नेगेटिव चार्ज के कारण भी अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा। इन दोनों फोर्सेस का जो नेट आएगा वो साफ दिख रहा है किधर की तरफ आएगा, ओरिजिन की तरफ। इसका मतलब इस फोर्स के कारण ये चार्ज पार्टिकल एक्सेलेरेट होगा और जब ओरिजिन पर पहुंचेगा तो इसके पास अच्छी खासी स्पीड आ चुकी होगी। उस स्पीड के कारण ये ओरिजिन से लेफ्ट की तरफ निकल जाएगा, यहाँ कहीं आ चुका है। अब इस पर उन नेगेटिव चार्जेस के कारण अट्रैक्टिव फोर्सेस ऐसे लग रहे होंगे तो फोर्सेस का नेट इधर आ रहा होगा, जबकि वेलोसिटी लेफ्ट साइड में थी, तो रिटार्डेशन होगा और स्पीड कम होते होते कहीं नेगेटिव साइड पर जाकर स्पीड जीरो होगी। फिर वापस ये इसी अट्रैक्टिव फोर्स के कारण फिर आएगा। तो ये तो कंफर्म है कि ऑसिलेटरी मोशन तो गारंटी के साथ वो कर रहा है। तो कौन कौन से ऑप्शन गलत हो गए, सी ऑप्शन रॉन्ग, इसमें बोल रहे हैं मूव टू इन्फिनिटी। डी में लिखा हुआ है move to the origin and remain at rest, गलत है, ओरिजिन पर आया लेकिन वहां पर वो रेस्ट पर नहीं रहा। अब ए और डी में लिखा हुआ है, ए में लिखा है कि एस एच एम करेगा ओरिजिन के अबाउट, डी में लिखा है कि ऑसिलेटरी मोशन तो करेगा पर एस एच एम नहीं करेगा। तो एस एच एम करेगा या नहीं करेगा उसके लिए क्या करेंगे, मान लेते हैं कि किसी इंस्टेंट पर ये चार्ज पार्टिकल, कलर दूसरा ले लेते हैं, ये ले लेते हैं, ये अच्छा लग रहा है, ये चार्ज पार्टिकल ओरिजिन से एक्स डिस्टेंस पर आ चुका था। इस पे लगने वाले जो फोर्सेस हैं, इधर की तरफ एफ, इधर की तरफ एफ, मान लेता हूं ये एंगल थीटा है तो इधर भी थीटा एंगल बनेगा। तो इस पे जो रिजल्टेंट फोर्स लग रहा होगा ना वो लिख के देखते हैं। रिजल्टेंट फोर्स कितना आ रहा है, टू एफ कॉस थीटा, सही बात है, वैल्यू पुट करते हैं। जहां पर एफ है K Q one Q two by R square, ये सीधी डिस्टेंस ये वाली, वो कितनी हो जाएगी, सवाल में दे रखा था ये डिस्टेंस है ए, ये मैंने एक्स माना है तो हाइपोटेनस आ जाएगा रूट के अंदर A square plus X square, तो K one K Q one Q two by R square, R square हो जाएगा अपना A square plus X square. Cos theta, cos theta को ट्रायंगल से लिख सकता हूँ, S upon sorry X upon A square plus X square की पावर थ्री बाई टू। इसको ढंग से अरेंज कर लेते हैं। रिजल्टेंट फोर्स आ गया two K Q Q X upon A square plus X square की पावर थ्री बाई टू।
हम समझ सकते हैं कि इन दोनों फोर्सेस, इन दोनों फोर्सेस का जो नेट आ रहा है वो मीन पोजीशन की तरफ आ रहा है, लेकिन जो रिजल्टेंट फोर्स का मैग्नीट्यूड आ रहा है वो मीन पोजीशन से जो डिस्प्लेसमेंट है मतलब एक्स की पावर वन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं है। आप देखो यहाँ ढंग से, ऊपर एक्स की पावर वन है, नीचे एक्स क्यूब बनेगा, तो एक तरह से वन बाय एक्स स्क्वायर के प्रोपोर्शनल टाइप का आ रहा है, इसलिए एस एच एम तो नहीं करेगा। अच्छा, एस एच एम कब करता अगर हम, वैसे आंसर आ चुका है अपना, पर ऐसी एक्स्ट्रा बात कर रहे हैं। अगर मैं एक कंडीशन लगा देता कि ये जो एक्स है ना ये बहुत बहुत छोटा है ए से, तो देखो आप ये नीचे जो लिखा हुआ है इसमें मैं एक्स स्क्वायर को बहुत ही छोटा मान लूँगा ए स्क्वायर से, तो यही रिजल्टेंट फोर्स लगभग क्या दिखाई देगा, टू के क्यू क्यू एक्स, नीचे बनेगा स्मॉल ए स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू मतलब ए क्यूब, फिर ये कांस्टेंट इंटू एक्स आ जाता, तो हम बोलते कि हाँ पार्टिकल क्या करेगा, एस एच एम, है ना, पर अभी नहीं कर रहा एस एच एम। चलिए आगे बढ़ते हैं। वेव, स्ट्रिंग वेव पर बेस्ड बहुत ही सिंपल सा question. A transverse wave is described by the equation this. एक ट्रेवलिंग वेव की इक्वेशन दे रखी है, इक्वेशन को देखकर मैंने बोला है कि वेव ट्रेवलिंग वेव है ना। The maximum particles velocity is equal to the four times wave velocity if, तो देखो भाई कंडीशन क्या है कि मैक्सिमम पार्टिकल्स वेलोसिटी, पार्टिकल की वेलोसिटी की मैक्सिमम वैल्यू जो है ना वो है four times velocity of wave, सही बात है। अब पार्टिकल की वेलोसिटी, पार्टिकल जो है वो एस एच एम कर रहे होते हैं ऐसे, इस तरह से एस एच एम करते हैं पार्टिकल्स मीन पोजीशन के अबाउट, ये मीन पोजीशन है, है ना, इस तरह से एस एच एम कर रहे होते हैं पार्टिकल। तो एस एच एम में पार्टिकल की स्पीड का फॉर्मूला होता है ए ओमेगा, और मैक्सिमम स्पीड कब होती है जब वो पार्टिकल कहाँ से पास होता है, मीन पोजीशन पर, तो इसकी जगह मैं क्या लिख दूँगा, A omega equals to four times wave की वेलोसिटी। अब देखते हैं गिवन इक्वेशन को देखना भाई, एम्पलीट्यूड कितना है वाई नॉट, एम्पलीट्यूड की जगह वाई नॉट, ओमेगा, ओमेगा को एक काम करते हैं ओमेगा ही रहने देते हैं थोड़ी देर के लिए, फोर टाइम्स वेव की वेलोसिटी, आपको पता होगा <coughs> वेव की वेलोसिटी का अगर मैं रिलेशन लिखूं के और ओमेगा के साथ, तो के होता था ओमेगा अपॉन वेव की वेलोसिटी, तो वेव की वेलोसिटी ओमेगा बाई के हो जाएगा, ओमेगा बाई के, ओमेगा से ओमेगा उड़ा दूँगा, के होता है बच्चों two pi by lambda, lambda ऊपर पहुँच जाएगा, यहाँ से y naught two pi by four equals to lambda आ गया, ये कैंसिल आउट कर दो, तो लैम्डा आ गया भाई pi y naught by two, इसका मतलब आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन था, बढ़े आगे। ये रूम टेम्प एट रूम टेम्परेचर, ये है KTG, kinetic theory of gases पर बेस्ड सिंपल सा question. The RMS speed of the molecules of certain diatomic gas, gas का नेचर बता रखा है, डायटोमिक गैस है, हमको वीआरएमएस निकालना है। आप सब जानते हैं वीआरएमएस का फॉर्मूला क्या होता है, root three R T by M.
ठीक है, तो वैल्यू पुट करते हैं। रूट थ्री आर होता है लगभग twenty five by three. Temperature, ये बात कर रहे हैं रूम टेम्परेचर मतलब तीन सौ केल्विन अपॉन मोलर मास, मुझे गैस के बारे में पता नहीं, गैस पता करनी है कौन सी गैस है, मैंने मान लिया मोलर मास एम है। आरएमएस स्पीड गिवन है वन नाइन थ्री जीरो, इसको आप सॉल्व करके एम निकाल सकते हैं, उससे आंसर तक पहुँच सकते हैं। कैलकुलेशन करें क्या, ऐसे तो आप लोग कर सकते हो, पर फिर भी चलो करके देख लेते हैं एक बार, है ना। तो one nine three zero as it is रहने देते हैं, इक्वल्स टू रूट ऑफ three से थ्री कट जाएगा, पच्चीस का पाँच बाहर आ जाएगा, तीन सौ में से दस बाहर आ जाएगा, रूट के अंदर थ्री बाय एम बचेगा, इस जीरो से जीरो उड़ा दूँगा। इस वन नाइन्टी थ्री को लगभग एक बार के लिए वन नाइन्टी मान लेता हूँ थोड़ी देर के लिए, और पाँच से कैंसिल आउट करूँ तो कितनी बार कटेगा, पाँच से वन नाइन्टी, पाँच तिया पंद्रह और अड़तीस बार, है ना। मैंने थोड़ा सा अप्रोक्सीमेशन लगा दिया, वन नाइन्टी थ्री को लगभग वन नाइन्टी मान लिया, लगभग अड़तीस आ गया। अब मैं स्क्वायर कर दूँ अगर दोनों तरफ, एक बार थर्टी एट को लगभग फोर्टी मान लेते हैं कैलकुलेशन सिंपल बनाने के लिए। फोर्टी का square equals to three by M, यहाँ से मोलर मास आ जाएगा, कितना आ जाएगा, three by one six double zero. ये जो आएगा किलोग्राम में आएगा, उसको ग्राम में कन्वर्ट कर लेते हैं, थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये उड़ा देते हैं, तो लगभग तीस बाय सिक्सटीन, लगभग दो के आसपास आ रहा है। तो गैस कौन सी रहेगी, एच टू। इस तरह आप एग्जाम में भी अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन कर सकते हैं, जैसे थर्टी एट माना है ना, <coughs> लगभग उसको मैंने फोर्टी लिख दिया था और उसके हिसाब से अप्रोक्सीमेट आंसर निकाल लिया। चलो ये तो थे अपने ऐसे सवाल जिनमें एक ही ऑप्शन सही था। आगे बढ़ते हैं और वन और मोर ऑप्शंस करेक्ट टाइप क्वेश्चंस की बात करते हैं। एक डायमेंशन पर बेस्ड सिंपल सा question, LCR represents the physical quantities inductance, capacitance, resistance, जो कि हम जानते हैं सिंबल्स का मीनिंग। हमको बताना है कि दिए गए ऑप्शंस में से, है ना, वो कौन-कौन से ऑप्शंस हैं जिनकी डायमेंशन फ्रीक्वेंसी की डायमेंशन है। फ्रीक्वेंसी बोले तो वन बाय टाइम पीरियड, है ना। तो जैसे फर्स्ट वाला ऑप्शन चेक करते हैं, वन बाय आर सी। आप जानते हैं कि जब हम कैपेसिटर के चार्जिंग का प्रोसेस पढ़ते हैं, उसकी इक्वेशन पढ़ते हैं, तो वहां पर उसकी इक्वेशन में आपको याद होगा टाइम कांस्टेंट आता था जो कि आर सी होता था। तो यहीं से पता चल रहा है आर सी की डायमेंशन टाइम वाली होगी, ये एक तरह से dimension wise time. One upon time frequency, और फ्रीक्वेंसी तो पूछा है, इसका मतलब ए आंसर सही होगा। सेकंड देखते हैं आर बाय एल, ये कैसे पहचाने भाई? इंडक्टेंस वाले सर्किट में, इंडक्टिव सर्किट की अगर बात करूँ तो वहाँ पर जब <coughs> ग्रोथ ऑफ करंट पढ़ते हैं हम पढ़ते हैं तो उसमें जो टाइम कांस्टेंट होता था ना बच्चों, वो एल बाय आर होता था, आपको याद होना चाहिए, है ना। तो एल बाय आर अगर टाइम को डिनोट करता है तो आर बाई एल एक तरह से वन अपॉन टाइम को डिनोट करेगा, इसका मतलब आर बाई एल भी आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं इसी में और ऑप्शन चेक कर लेते हैं।
One upon one upon root L C. अगर आपको फिर से याद हो, जब एक कैपेसिटर और एक इंडक्टर होते थे किसी लूप के अंदर, कोई रजिस्टर नहीं होता था, जिस टॉपिक को हम एल सी ऑसिलेशन बोलते हैं, है ना, उसमें हम रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी जो निकालते हैं, आपको याद हो अगर, वो आती थी one upon root L C, और एक तरह से इसकी डायमेंशन फ्रीक्वेंसी वाली हो गई, इसका मतलब सी भी सही है। लास्ट ऑप्शन है सी बाय एल। मुझे चेक करना है कि सी बाय एल की डायमेंशन क्या होती होगी। तो जैसे अपन ने अभी अभी क्या देखा था कि आर बाय एल की डायमेंशन है वन अपॉन टाइम वाली, है ना, और अपन ने क्या देखा था वन अपॉन आर सी की डायमेंशन भी है वन अपॉन टाइम वाली। यहाँ से मुझे सी बाय एल बनाना है, सी बाय एल बन जाएगा क्या यहाँ से सी बाय एल, या अलग से कुछ कोशिश करें अपन। सी बाय एल तक पहुँचना है। देखो वैसे समझ में आ रहा है यार, आर बाय एल की डायमेंशन है ना वन अपॉन टाइम वाली थी, तो यहाँ आर की जगह सी आ गया, तो सी बाय एल की डायमेंशन नहीं हो सकती। फिर भी अगर आप चेक करना चाहें तो और बेसिक से चल सकते हैं। देखो चलो इसको ऐसे कर लेते हैं फिर। ये मुझे पता है कि वन अपॉन आर सी की डायमेंशन वन अपॉन टी वाली है। यहाँ से मुझे सी की जो डायमेंशन है, सी की डायमेंशन वो दिख रही है टी बाय are की डायमेंशन, टाइम अपॉन आर की जो भी डायमेंशन है। अब मुझे सी बाय एल की डायमेंशन तक पहुँचना था, है ना। मुझे ये भी पता है कि आर बाय एल की जो डायमेंशन है, आर बाय एल वो वन अपॉन टाइम वाली है, तो एल की डायमेंशन आर टी टाइप की होगी। <coughs> अब सी बाय एल की डायमेंशन चेक करते हैं। सी की जगह मैं टी बाय are रख रहा हूँ और एल की जगह मैं आर टी रख रहा हूँ। टी से टी उड़ जाएगा, ये आ जाएगा वन अपॉन आर स्क्वायर. और ये तो हमको पता है रेजिस्टेंस की डायमेंशन का स्क्वायर कर दूँगा, टाइम वाइम तो नहीं आना वहाँ से, मतलब ये ऑप्शन तो गलत हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सवाल है यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट का। मैंने ऐसे ही आपके लिए जो थॉमस यंग थे जिन्होंने इस एक्सपेरिमेंट के बारे में बताया था, इस एक्सपेरिमेंट को करा था, लाइट के इंटरफेरेंस के बारे में बताया था, और भी फिजिक्स में कई जगह इनका योगदान है, उनका फोटोग्राफ आपको दिखाया है। चलिए खैर सवाल पर आते हैं। फोटोग्राफ से सवाल होना नहीं है, ये तो पढ़ाई से ही होना है। White light is used to eliminate the two slits in a Young's experiment. भाई ये वो कार्डबोर्ड है, इसके सामने ये स्क्रीन रखी हुई है, दो स्लिट हमने बना रखी है जिनको दो डॉट से दिखा रहा हूं मैं, एस वन एस टू। यहाँ कहीं पर सोर्स रखा होता था, ठीक है भाई। क्या लिखा हुआ है, the separation between the slits, slits के बीच का सेपरेशन है बी, और स्लिट्स से लेकर मतलब कार्डबोर्ड से लेकर स्क्रीन तक, स्क्रीन तक का सेपरेशन है डी, जो कि काफी ज्यादा है बी से। At a point on the screen directly in front of the one of the slits, किसी एक स्लिट के ठीक सामने वाले पॉइंट पर, मान लो उसका नाम पी है, पर मुझे ऑब्जर्वेशन करना है। आगे लिखा हुआ है certain wavelengths are missing, some of these missing wavelengths are. ये बोल रहे हैं कि इस पॉइंट पर कुछ वेवलेंथ्स मिसिंग थी। मिसिंग का मतलब है ऐसी वेवलेंथ्स जिनके करस्पॉन्डिंग यहाँ मिनिमा बना होगा। तो बस मुझे पता करना है कि जिन वेवलेंथ्स का यहाँ मिनिमा बना है वो वेवलेंथ्स क्या-क्या हो सकती हैं गिवन ऑप्शंस में से। बिल्कुल बेसिक पे चलते हैं, देखो एक बार।
स्क्रीन के किसी भी पॉइंट पर आपको पता होना चाहिए पाथ डिफरेंस का फॉर्मूला डी साइन थीटा होता है, जहां पर थीटा होता है, जैसे मान लो यही पॉइंट पी है, थीटा होता है उस पॉइंट की एंगुलर लोकेशन, एंगुलर पोजीशन। दूसरी बात, टेन थीटा को मैं लिख सकता हूं डायग्राम देखते हुए, मान लो ये वाई है, ये तो दे रखा है, डी है, टेन थीटा को लिख सकता हूं वाई बाय डी। ये मैं कह सकता हूं इस, इसको देखते हुए कि साइन थीटा मेरे पास डेल्टा एक्स बाय डी आ गया। अब ढंग से देखना आप, ये बोल रहे हैं कि ये डिस्टेंस बहुत ज्यादा है इस डिस्टेंस के कंपैरिजन में, इसका मतलब ये थीटा बहुत ही स्मॉल होगा। थीटा स्मॉल होगा तो साइन थीटा और टेन थीटा लगभग बराबर होंगे, तो मैं टेन थीटा और साइन थीटा को इक्वेट कर देता हूँ। यहाँ से मेरे पास डेल्टा एक्स आ गया, ये कुछ गलती हुई मेरे से, डी साइन थीटा, ये अच्छा अच्छा सिंबल्स की मिस्टेक है ये, जिसको मैं ये डी लिख रहा हूँ ना, ये उस एक्सपेरिमेंट में हम इसको जनरली डी से डिनोट किया करते थे, तो यहाँ पर बी साइन थीटा लिख दूँ, है ना, और बाकी सब सही लिखा हुआ है, सही कर लेते हैं अपन बाकी सिंबल्स भी। यहाँ पर बी आ जाएगा और यहाँ पर भी बी आ जाएगा, तो मेरे पास डेल्टा एक्स का जो फॉर्मूला दिखाई देगा वो बी वाई बाय डी दिखाई देगा, सही बात है ना। और वाई पॉइंट पी की बात करूं, अगर एस वन के ठीक सामने है तो वाई की वैल्यू, ये टोटल सेपरेशन बी का आधा हो जाएगा, तो वाई की जगह बी बाय टू रख दो, तो उस पॉइंट जिसकी बात चल रही है पाथ का डिफरेंस आ गया B square by two D. ये, ये वाला फॉर्मूला वैसे हमको डायरेक्टली याद होना चाहिए <coughs> क्योंकि एग्जाम में इतना टाइम नहीं होता हमारे पास, पर फिर भी चलो अपन ने डिस्कशन कर लिया इस बारे में। अब मैं चाहता हूं कि वहां पर मिनिमा बने। मिनिमा के लिए हम जानते हैं कि जो पाथ डिफरेंस होता है, ये पाथ डिफरेंस ये किस टाइप का होना चाहिए, लैम्डा बाय टू या थ्री लैम्डा बाय टू, इस टाइप का होना चाहिए। आप एक एक करके इनके बराबर करते जाएं तो आपके पास लैम्डा की वैल्यू आती जाएगी। जैसे अगर मैं इसके बराबर करूँ और जनरल बात कर लूँ तो पाथ डिफरेंस मिनिमा के लिए कितना होना चाहिए, two n minus one into lambda by two, जहां पर एन की वैल्यू वन से स्टार्ट करनी है। तो इस पाथ डिफरेंस जो कि हमने निकाला था b square by two d के बराबर कर दो। थोड़ी सी जगह बना लेते हैं कैलकुलेशन के लिए यहाँ पर। यहाँ से मेरे पास लैम्डा की वैल्यू क्या आ जाएगी बच्चों, टू से टू उड़ा दूं, लैम्डा आ जाएगा b square upon two n minus one times d. अब इसके अंदर एन की वन टू थ्री इस टाइप से वैल्यू पुट करते जाएंगे, लैम्डा की वैल्यूज आती जाएगी। पुट करके देखते हैं, चलो एन को वन पुट करा मैंने तो आएगा बी स्क्वायर बाय डी, मतलब ए ऑप्शन सही है। एन को टू पुट कर दूंगा तो कितना आ जाएगा b square by three d, मतलब सी ऑप्शन सही है। एन को थ्री पुट कर दूंगा तो b square by five d, है ना, और वैल्यू पुट करते जाएंगे तो वैल्यूज आती जाएंगी आगे, पर ये दो वैल्यूज मुझे मैच होती हुई नजर आ रही है, तो आंसर होंगे ए एंड सी। एक बार चेक कर लेते हैं सेवंथ का आंसर।
Seven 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 seventh A and C, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट्थ है ना, जो कि अच्छा ये और याद दिला दूं, ये जो भी मैं paper डिस्कस कर रहा हूँ आपके साथ है ना, ये मेमोरी बेस्ड है और उस दौरान जो भी paper आए होंगे हो सकता है उनके अंदर डाटा जो है वो इस जो paper में आपको दिख रहा है इस डेटा से डिफरेंट थोड़ा बहुत रहा हो, पर ऐसे एक रफ आइडिया लग जाएगा हमको कि भाई किस टाइप के क्वेश्चन आईआईटी में पूछे गए हैं। पहले चार इक्वेशंस गिवन है जिनमें से पूछ रहे हैं कि न्यूक्लियर फ्यूजन जो रिएक्शन है वो कौन-कौन सी पॉसिबल है। तो ये तो इंफॉर्मेटिव टाइप का सवाल है, ये तो देखते ही गलत हो गया भाई, ये तो मजाक है, क्योंकि इन्होंने पूछा न्यूक्लियर फ्यूजन जबकि ये तो फिजन रिएक्शन है। बचे कौन-कौन से, ए बी सी। ये आपको डायरेक्टली याद होना चाहिए कि बी और सी जो है वो पॉसिबल न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन है, इसमें जो भी एनर्जी रिलीज होती है <coughs> उसका यूज हम फ्यूजन में जो रिएक्टर्स होते हैं उनमें यूज में लेते हैं। जो पहली वाली इक्वेशन है वो इसलिए गलत है, एक तो गलती का कारण है कि बैलेंस्ड नहीं है, यहाँ सिक्स वन टोटल सेवन है जबकि यहाँ सिक्स है। पर्सनली मुझे ऐसा लगता है लेकिन कि ये प्रिंटिंग मिस्टेक भी हो सकती है, हो सकता है यहाँ पर ये सेवन एन फोर्टीन बना हो, है ना, पर जो मेमोरी बेस्ड हो सकता है जिनसे ये जिस सोर्स से उठाया गया है वहां पर कुछ गलती हुई हो प्रिंटिंग में। पर अगर सेवन एंड फोर्टीन टाइप का हुआ अगर, तो फिर दिमाग में ये आ सकता है कि भाई ये जो है ना ये बहुत ही रेयर, मैं कह सकता हूँ बहुत कम स्टेबल होता है, स्टेबिलिटी इसकी बहुत कम होती है। कार्बन ट्वेल्व जो होता है ना वो मोस्ट स्टेबल होता है, कार्बन थर्टीन बहुत ही कम स्टेबल है, इसलिए रिएक्शन जनरली देखने को नहीं मिलती है, इसलिए मैं कहूंगा कि ये ऑप्शन गलत होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं बोर मॉडल के एक सवाल की तरफ। In the Bohr's model of the hydrogen atom कुछ बातें पूछी गई है, जैसे ए ऑप्शन चेक करें, the radius of the nth orbit is proportional to n square. तो सीधे फॉर्मूला बेस्ड है, रेडियस का फॉर्मूला आपको याद होगा zero point five two nine angstrom और यहाँ क्या आता है एन स्क्वायर बाय जेड, तो सीधे सीधे ये तो टिक कर देंगे कि हाँ एन स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है। बी में लिखा है total energy of electron in the nth orbit is inversely proportional to n. Total energy का फॉर्मूला बच्चों क्या होता है, minus thirteen point six n square by Z square electron volt. जबकि क्या बोल रहे हैं, एनथ ऑर्बिट में टोटल एनर्जी एन के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है जबकि एन स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। सी ऑप्शन देखते हैं, angular momentum of the electron in an orbit is an integer multiple integral multiple of h by two pi. तो सीधे सीधे बोर्स मॉडल की थ्योरी है, है ना, कि एंगुलर मोमेंटम जो है एम वी आर वो क्या होता है N H upon two pi. तो उन्होंने क्या बोला है एच अपॉन पाई, ये एच अपॉन पाई का ये इंटीग्रल मल्टीपल होगा। तो मेरा कहना है कि गलत हो जाएगा, क्योंकि n की वैल्यू अगर मैं वन टू थ्री फोर पुट करता हूँ तो वन पुट करूंगा तो ये हाफ आ जाएगा, तो इंटीग्रल मल्टीपल नहीं कहलाएगा ये, है ना। बस ये हो सकता है फिर से डाउटफुल, कहीं ये एच क्रॉस तो नहीं था ये, क्योंकि एच क्रॉस होता है एच बाई टू, है ना। <coughs> तो एक बार आंसर देख लेते हैं इसका। नाइन्थ का आंसर मेरे हिसाब से तो जो लिखा हुआ है ना उसके हिसाब से सी नहीं आना चाहिए। नाइन्थ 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 कहाँ गया भाई, नाइन्थ, नाइन्थ का आंसर ए एंड डी। हाँ, तो वो एच ही लिखा हुआ है, एच क्रॉस लिखा हुआ नहीं है, है ना। नाइन्थ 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 ये रहा, तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। The magnitude of potential energy of the electron in any orbit is greater than its kinetic energy. ये बोल रहे हैं कि पोटेंशियल एनर्जी का जो मैग्नीट्यूड होगा वो काइनेटिक एनर्जी से ज्यादा होगा। आपको आइडिया होगा बोर मॉडल में जब हम बेसिक डेरिवेशन करते हैं ना कि कोई इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है, तो उसके हम काइनेटिक एनर्जी भी लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं ना half half M V square, जहां पर मैं ये जो वी है उसको ऐसे लिख सकता हूँ, बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ, वी स्पीड से मूव कर रहा है और सपोज आर रेडियस के ट्रैक पर मूव कर रहा है, तो जिस पे फोर्स लगता है K Q one Q two upon R square, वो किसके बराबर होता है, सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर। यहाँ से मैं कह सकता हूँ एम वी स्क्वायर को अगर मैं हटा दूं तो क्या आ जाएगा, K Z E square by R. ये लो भाई, काइनेटिक एनर्जी मेरे पास आ गई। और पोटेंशियल एनर्जी मतलब इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी, वो लिखूंगा K Q one Q two by R. अगर मॉड लगा दूं क्योंकि मैग्नीट्यूड देखना है, अब बस इतना सा पहचानना है कि ये या ये मॉड लगाते हुए कौन सी वैल्यू ज्यादा है, तो साफ दिख रहा है कि ये वाली वैल्यू ज्यादा है, ये भी यही बोल रहे हैं, इसका मतलब डी ऑप्शन जो है वो सही है। आगे बढ़ते हैं, फिल इन द ब्लैंक। आजकल इस तरह के सवाल नहीं पूछे जाते। One mole of a monatomic ideal gas is mixed with one mole of diatomic ideal gas. हमारे पास एक मोल मोनोएटॉमिक गैस है, मोनोएटॉमिक गैस, उसके साथ मिक्स करा हमने एक मोल डायटोमिक गैस को। ठीक है भाई, आगे क्या लिखा हुआ है, molar specific heat of mixture at constant volume. ये हमसे कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस के लिए मिक्सचर का सीवी पूछ रहे हैं, हमको सीवी मिक्सचर पता करना है। सीवी मिक्सचर का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, N one C V one plus N two C V two upon N one plus N two. और किसी भी गैस के लिए सीवी का फॉर्मूला क्या होता है भाई, F R by two. Value put करते हैं, एन वन एक मोल गैस थी, C V one mole monatomic gas, monatomic के लिए सीवी कितना हो जाएगा, एफ की जगह थ्री पुट कर दूंगा तो थ्री आर बाई टू आ जाएगा, plus N two one mole diatomic gas के लिए हो जाएगा ये five R by two upon N one plus N two मतलब टू। तो कितना आंसर आया देखो, ऊपर आ गया एट आर बाई टू मतलब फोर आर, तो टू आर आंसर आ जाएगा, है ना। तो यहाँ आ जाएगा टू टाइम्स आर।
चलो आगे बढ़े। Four persons K L M N are initially at four corners of a square of side D. चलो एक स्क्वायर बनाते हैं पहले। ये माना कि एक स्क्वायर है, K L M N, side length D है। चार पर्सन कॉर्नर्स पे खड़े हुए थे। Each person now moves with uniform speed v, हर एक पर्सन कांस्टेंट स्पीड से चलेगा in such a way that K always move directly towards L. K हमेशा, सिर्फ इस मोमेंट पर नहीं, हमेशा उसको एल जहां भी दिख रहा होगा ना उस तरफ वो we speed से दौड़ेगा। एल हमेशा एम की तरफ भागेगा, एम हमेशा एन की तरफ जाएगा, एन हमेशा के की तरफ जाएगा, ऐसा लिखा हुआ है। तो पूछा है कि भाई चारों पार्टिकल्स या चारों पर्सन किस समय पर, किस टाइम पर एक दूसरे से मिलेंगे। अगर इनके हम मोशन को समझने बैठे तो ऐसे सोचो, dt टाइम के बाद का अगर मैं डायग्राम दिखाऊं, थोड़ा जूम कर लें, dt टाइम के बाद ये K यहाँ आ चुका था, L यहाँ आ चुका है, M यहाँ पर आ चुका है, N यहाँ पर आ चुका है। इन चारों को एक बार मिला के दिखाता हूं मैं। ये लो भाई, मैं कह सकता हूँ सिमेट्री से कि चारों को मिलाते हुए जो डायग्राम मैंने बनाया वो फिर से एक स्क्वायर बनेगा जिसकी साइड लेंथ कम हो चुकी होगी। अब K ने देखा कि यार L तो उधर है, K तो L की तरफ जा रहा था, तो वो इधर दौड़ेगा और यहाँ पहुंचेगा dt टाइम के बाद। L ने देखा था कि यार M तो यहाँ आ चुका है, तो L M की तरफ आने की कोशिश करेगा, यहाँ पहुंच जाएगा dt टाइम के बाद। M को N यहाँ दिख रहा था तो M N की तरफ दौड़ेगा और यहाँ पहुंच जाएगा। N को के ऊपर दिख रहा है उधर, यहाँ पर दिख रहा है, तो N K की तरफ दौड़ेगा और यहाँ पहुंच जाएगा। फिर मैं dt टाइम के बाद का अगर डायग्राम बनाऊंगा तो चारों को मिलाते हुए फिर से एक स्क्वायर बनेगा। डायग्राम इतना अच्छा नहीं बन रहा है पर ठीक है, काम चलेगा अपना। तो अगर मैं ये बोलूं कि हाँ हर मोमेंट पर चारों को अगर मैं मिलाता हूं तो जो आकृति बन रही है, जो ज्योमेट्री बन रही है वो कैसी बन रही है, एक स्क्वायर बन रही है, है ना। पर सॉल्व करने का जो तरीका है तो ऐसे समझाया मैंने आपको कि जो इनका पाथ होगा वो पाथ कुछ इस तरह का पाथ रहा होगा। अगर हम बाहर बैठकर देख रहे हैं और मान लो स्लो मोशन एक वीडियो बना रहे हैं इन चारों का, तो मैं अगर किसी एक को देखता हूँ, मान लो मैं इसको देखता हूँ लगातार, एक सेंटर मार्क करके रख लेते हैं, तो ये कुछ इस तरह के पाथ पर मूव करता हुआ नजर आएगा, ऐसे स्पाइरल टाइप के पाथ पर। ये जो होगा ये इस तरह के पाथ पर मूव करता हुआ नजर आएगा, ऐसा। ये जो होगा ये इस तरह के पाथ पर मूव करता हुआ नजर आएगा। ये जो होगा ये इस तरह के पाथ पर मूव करता हुआ नजर आएगा। और फाइनली चारों कहाँ मिलेंगे, सिमेट्री से बोल रहा हूँ, इस स्क्वायर के सेंटर पर। पर इतनी सारी राम कहानी की रिक्वायरमेंट सवाल को सॉल्व करने में नहीं थी। मैं चाहता या आप भी चाहते तो क्वेश्चन को आराम से मुश्किल से 20 सेकंड 30 सेकंड में सॉल्व कर सकते थे। चलो अब आते हैं सॉल्यूशन पर।
ये वो स्क्वायर है। देखो कैसे करेंगे, मेरी नजर होगी कोई से भी आसपास वाले दो पार्टिकल्स पर। मान लो मैं m और n को देखता हूं किसी भी इंस्टेंट पर, किसी इंस्टेंट पर n k की तरफ जा रहा था, m n की तरफ जा रहा था, और हर मोमेंट पर एक स्क्वायर बन रहा था, तो हर मोमेंट पर ये एंगल्स 90 थे। इस इंस्टेंट पर अगर कोई पूछता है कि m और n के बीच में वेलोसिटी ऑफ अप्रोच क्या होगी, कनेक्टिंग लाइन के अलोंग पास आने की रेट, वो v है, ये v है। इसका मतलब है इनके बीच का सेपरेशन इस रेट से कम हो रहा होगा। इनके बीच का सेपरेशन इनिशियली कितना था, साइड लेंथ d के बराबर। तो टाइम ऐसे लिखूंगा ना कि किन्हीं भी दो पार्टिकल्स के बीच का सेपरेशन d हुआ करता था और वो सेपरेशन v rate से कंटिन्यूअसली कम हो रहा है, तो इतना टाइम मिलेगा सबको आपस में मिलने में। ठीक है भाई, हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ।
चलो आगे बढ़ते
A block of mass 1 kg lies on a horizontal surface in a truck. एक ट्रक है, ये मान लेते हैं कि वो ट्रक है, एक रफ स्केच बना रहा हूं ऐसे ही। उसकी हॉरिजॉन्टल सरफेस पर एक ब्लॉक रखा हुआ है 1 kg का, ठीक है। The coefficient of static friction between the block and the surface is 0.6. यहाँ जो फ्रिक्शन कोफिशिएंट है वो 0.6 है। If the acceleration of truck is 5, truck का एक्सेलरेशन जो है वो 5 है, सपोज इधर की तरफ मान लेते हैं। क्वेश्चन ने पूछा है frictional force acting on the block is. तो देखो सबसे अच्छा तरीका है कि इस ब्लॉक का मोशन में अगर ट्रक के रेस्पेक्ट में देखूं, मतलब ट्रक को रुका हुआ मान लो, ट्रक को रुका हुआ मान लेते हैं। अगर ट्रक के रेस्पेक्ट में ब्लॉक को देखूंगा तो मुझे ब्लॉक पर रियल फोर्सेस के अलावा एक इमेजिनरी फोर्स, सूडो फोर्स लगाना पड़ेगा ट्रक के एक्सेलरेशन के ठीक अपोजिट। ये है सूडो फोर्स। कितना? ब्लॉक का मास इंटू ट्रक का एक्सेलरेशन, मतलब 5 न्यूटन का। ब्लॉक पे लगने वाले बाकी जो फोर्सेस हैं जैसे एम जी, जी को 10 मानते हुए चल रहा हूँ ना, वो 10 न्यूटन। नॉर्मल जो कि इस एम जी को बैलेंस कर रहा होगा यहाँ पर। अब एक काम करते हैं, maximum value of static friction निकाल के देख लेते हैं। तो mu S into N, mu S है 0.6, नॉर्मल है 10, इनको मल्टीप्लाई करूंगा तो 6 न्यूटन का ज्यादा से ज्यादा फ्रिक्शन अवेलेबल है। लेकिन इस सूडो फोर्स जो कि इस ब्लॉक को स्लाइड करवाना चाहता है को बैलेंस करने के लिए जितने स्टैटिक फ्रिक्शन की रिक्वायरमेंट है उतना मिल जाएगा आराम से, मतलब आंसर आएगा 5 न्यूटन। बढ़े आगे। Uniform cube of side A, ये टॉपलिंग का सवाल लग रहा है मुझे, हाँ। And mass M rest on a rough horizontal table. जैसे मान लेते हैं कि ग्राउंड पर या टेबल मान लेते हैं, टेबल की सरफेस बनाइए, इस पर एक क्यूब रखा हुआ है, ये क्यूब रखा हुआ है, इसकी साइड लेंथ ए, ए, इसका मास है M. A horizontal force F is applied normal to one of the faces at a point that is directly above the center of the face at a height 3a by 4. हमने क्या करा, सेंटर से 3a by above the base, अच्छा बेस से 3a by 4 height पर हमने किसी एक फेस के परपेंडिकुलर को जिस तरह से एक्सटर्नल फोर्स F लगाया, ये जो फोर्स है बेस से 3a by 4 height पर।
ये जो हाइट है ये है थ्री ए बाय फोर, ठीक है। Minimum value of F for which the cube begins to tip, tip मतलब टॉपल होना, अबाउट द एज, और लिखा हुआ है कि मान के चलना है कि ये स्लाइड नहीं करेगा ड्यू टू सफिशिएंट फ्रिक्शन। तो देखो हम जितना ज्यादा फोर्स लगाएँगे आपको ये फील होना चाहिए इस फोर्स के कारण इस क्यूब में ऐसे टॉपल होने की टेंडेंसी आ रही है इस पॉइंट के अबाउट। कम से कम इतना फोर्स तो लगाना ही पड़ेगा जिससे कि आप फील करो कि पूरा का पूरा क्यूब जो है ना बस टॉपल होने ही वाला है इस पॉइंट के अबाउट। इसका मतलब ये क्यूब इस पूरे नीचे से ग्राउंड से यहाँ से लगभग उठ चुका होगा और इस पे लगने वाला नॉर्मल, मैं बिल्कुल उस मोमेंट की बात कर रहा हूँ जब ये टॉपल होने ही वाला है, इस पे लगने वाला नॉर्मल बिल्कुल इस कॉर्नर वाले पॉइंट पर आ चुका होगा। <coughs> बाकी फोर्सेस बना लेते हैं, जैसे mg नीचे की तरफ, स्टैटिक फ्रिक्शन लेफ्ट साइड में है, ठीक है, हम लगा रहे हैं फोर्स राइट साइड में। अब बिल्कुल लिमिटिंग कंडीशन पर मैं क्या कर रहा हूँ, इस एक्सिस या इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क बैलेंस कर रहा हूँ। इसके अबाउट फायदा क्या होगा, ना तो नॉर्मल का टॉर्क आएगा ना फ्रिक्शन का टॉर्क आएगा, mg का टॉर्क आएगा एंटी क्लॉकवाइज और हमारे फोर्स F का टॉर्क आएगा क्लॉकवाइज। तो mg का टॉर्क आएगा mg into side length by two और मेरे फोर्स जिसकी वैल्यू है F मिनिमम का टॉर्क आएगा force into perpendicular distance from that axis और पॉइंट, है ना। A से A उड़ा दो, दो से ये कट जाएगा, तो F मिनिमम, मिनिमम फोर्स आएगा वो कितना आएगा बच्चों, टू एम जी बाय थ्री। ये हमारा आंसर है, तो आंसर यहाँ लिख देते हैं टू एम जी बाय थ्री। चलो आगे बढ़े। Numerical value of the angular velocity of rotation of earth should be, ये बोल रहे हैं कि अर्थ का ओमेगा खुद की एक्सिस के अबाउट, ये अर्थ की एक्सिस होती है, ये होती है अर्थ की एक्सिस, ये अर्थ अपनी एक्सिस के अबाउट ऐसे ओमेगा से रोटेट होती है। तो बोल रहे हैं कि अर्थ के ओमेगा की वैल्यू क्या होनी चाहिए रेडियन पर सेकंड में, in order to make the effective acceleration due to gravity at the equator to zero. आप जानते हो कि जो इक्वेटर है वो ये है इक्वेटर। हम चाहते हैं इक्वेटर की किसी पॉइंट पर जो एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की इफेक्टिव वैल्यू, एक तरह से जी इफेक्टिव, वो हम क्या चाहते हैं, जीरो। तो ये अर्थ के रोटेशन पर बेस्ड <coughs> क्वेश्चन है जो कि ग्रेविटेशन में पढ़ाया जाता है और कई जगह सर्कुलर मोशन में भी पढ़ाया जाता है। खैर, अर्थ के सरफेस पर किसी भी पॉइंट पर जिसकी अर्थ के सेंटर के रेस्पेक्ट में एंगुलर पोजीशन थीटा है, वहाँ पर जो जी इफेक्टिव होता है, आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए, वो होता है G minus omega square R cos square theta. हम चाहते हैं कि इक्वेटर पर जी इफेक्टिव जीरो हो जाए, तो इक्वेटर का मतलब आप डायग्राम में देखो थीटा जीरो, और हम क्या चाहते हैं जी इफेक्टिव जीरो हो जाए, तो इस इक्वेशन में पुट कर दो zero equals to G minus omega square R. तो यहाँ से ओमेगा आ जाएगा बच्चों रूट के अंदर जी बाय आर।
अब अगर ये मुझे नहीं पता उस टाइम पर क्या ये आंसर इसी फॉर्म में चाहते थे, रूट जी बाय आर, तब तो आंसर आ गया। वैल्यू अगर चाहते हैं तो फिर क्योंकि लिखा है न्यूमेरिकल वैल्यू है ना, इसका मतलब कैलकुलेट करना है। जी को लगभग टेन मान लेते हैं, आर होता है सिक्स फोर डबल जीरो किलोमीटर में, तो तीन जीरो और लगा लेते हैं, ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा। तो वन अपॉन सिक्सटी फोर से एट बार आ जाएगा और दस की पावर चार से डबल जीरो और आ जाएगा रेडियन पर सेकेंड। लगभग ओमेगा इतना होना चाहिए, ठीक है ना। चलो आगे बढ़े। ये न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन है, प्रोटॉन, प्रोटॉन है, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन है और अल्फा पार्टिकल। चार जनों की बात चल रही है। Enter a region of constant magnetic field with equal velocities. चार पार्टिकल्स को हम यहाँ से, यहाँ से एंटर करवाते हैं सेम स्पीड से। द ट्रैक्स ऑफ द, कहाँ गया, मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है। Tracks of the particles are labelled in the figure. चार ट्रैक दिखा रखे, ये पता नहीं कि किसका ट्रैक कौन सा है। Electron follows the track, electron का ट्रैक पता करना है और अल्फा पार्टिकल का ट्रैक पता करना है। देखो मैग्नेटिक फील्ड में कोई भी चार्ज पार्टिकल एंटर होता है और यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, वो भी इस तरह से कि वेलोसिटी वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, तो आपको आइडिया होगा उसका ट्रैक कैसा होता है, सर्कुलर ट्रैक। ये हम जानते हैं कि न्यूट्रॉन पर तो चार्ज होता ही नहीं है, तो उस पर मैग्नेटिक फोर्स लगेगा ही नहीं, तो वो स्ट्रेट निकल जाएगा। तो ये तो है न्यूट्रॉन का पाथ, पूछा नहीं है ऐसे बता रहा हूँ। और दो पार्टिकल गए यहाँ से लेफ्ट की तरफ, एक पार्टिकल गया राइट की तरफ। कौन कौन से लेफ्ट की तरफ जाएँगे, कौन से राइट की तरफ, उसके लिए मुझे फोर्स देखना पड़ेगा। तो एंटर होते टाइम आप देखें फोर्स, मूविंग चार्ज पर फोर्स होता है बच्चों Q times V cross B, और इसमें Q को साइन के साथ देखना होता है। तो फोर्स की डायरेक्शन आ रही है V क्रॉस B की डायरेक्शन में, अगर पॉजिटिव चार्ज होता तो, नेगेटिव होगा तो V क्रॉस B के अपोजिट। तो अब देखते हैं V वेक्टर है एंटर होते टाइम इधर, इधर, B वेक्टर है अंदर की तरफ, तो V क्रॉस B किधर आएगा, लेफ्ट की तरफ। आप राइट हैंड फॉर्मूले से, राइट हैंड रूल से देख सकते हैं। V क्रॉस B लेफ्ट की तरफ आ रहा है, तो जो चार्ज पार्टिकल पॉजिटिव होंगे, पॉजिटिव, पॉजिटिव कौन कौन से हैं, प्रोटॉन है और अल्फा पार्टिकल है, उनके लिए यहाँ पॉजिटिव आएगा तो उन पे फोर्स V क्रॉस B की डायरेक्शन में लगेगा, तो वो पार्टिकल लेफ्ट की तरफ जाएँगे। और जो नेगेटिव चार्ज है मतलब इलेक्ट्रॉन, उसके लिए यहाँ नेगेटिव साइन आएगा तो फोर्स V क्रॉस B के अपोजिट लगेगा, तो वो इधर की तरफ जाएगा, राइट की तरफ। तो इलेक्ट्रॉन का पाथ तो आ गया ये डी वाला, डी वाला। अब दिक्कत यह है कि अल्फा पार्टिकल और प्रोटॉन दोनों ही पॉजिटिव थे, दोनों के पाथ इनमें से कोई ना कोई है, किसी का पाथ इनमें से कोई ना कोई अल्फा पार्टिकल का होगा और किसी दूसरे के लिए वो प्रोटॉन का होगा, है ना। अब कैसे पता करें, रेडियस का फॉर्मूला सर्कुलर ट्रैक पर M V by Q B. ये गिवन है कि सबको सेम स्पीड से थ्रो करा था सेम मैग्नेटिक फील्ड में, मतलब एम बाई क्यू के रेशियो से मुझे पता चलेगा। प्रोटॉन का मास अगर एम होता है तो अल्फा पार्टिकल बच्चों होता है हीलियम का न्यूक्लियस, तो उसका मास कितना हो जाएगा फोर एम। प्रोटॉन पर अगर चार्ज प्लस ई के बराबर है तो अल्फा पार्टिकल की अगर मैं बात करूं उस पर प्लस टू ई चार्ज होता है, तो एम बाई क्यू की रेशियो की वैल्यू अगर बात करूं, प्रोटॉन के लिए आ रहा है ई बाई एम, अच्छा उल्टा लिख दिया ना, एम बाई क्यू देखना था, एम बाई ई, और अल्फा पार्टिकल के लिए आ रहा है four M by two E, तो अल्फा पार्टिकल के लिए डबल आ रहा है तो उसकी रेडियस बड़ी होगी, तो बड़ी रेडियस पर कौन सा वाला पाथ दिख रहा है, पाथ दिख रहा है बी वाला, तो इसका मतलब अल्फा पार्टिकल का जो पाथ होगा वो बी वाला होगा। ठीक है, चलो आगे बढ़े। Figure shows lines of constant potential in a region in which an electric field is present. इस पोर्शन में, इस रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड है जिसके कारण इक्विपोटेंशियल कर्व हमको बना के दिए हुए हैं। हमको ये भी बता रखा है कि किस कर्व के करस्पॉन्डिंग कितना पोटेंशियल है। Magnitude of electric field is greatest at point A B C में से बस ये पहचान है कहाँ पोटेंशियल, सॉरी कहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड सबसे ज्यादा होगा। हम जानते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड होता है minus D V by D R, और अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड देखना चाह रहा हूँ तो इसके मैग्नीट्यूड से देख लूंगा। तो जहां भी D V by D R mod लगाते हुए देख रहा हूँ, ये रेशियो मैक्सिमम आएगा। अब ऐसे सोचो आप, थोड़ा जूम करके जूम कर लेते हैं। ये जो बी वाला पॉइंट है इसके लेफ्ट साइड में यहाँ का पोटेंशियल है टेन वोल्ट और राइट साइड में यहाँ का पोटेंशियल है बीस वोल्ट। इन दो पॉइंट्स जो मैं दिखा रहा हूँ के बीच का यहाँ का पोटेंशियल डिफरेंस दस वोल्ट का आ रहा है। ये मैंने एक तरह से डेल्टा we लिखा है, डीवी लिखा है, इस फॉर्मूले पे नजर है मेरी डीवी बाई डी आर, डीवी लिखा है, डिवाइड बाय डी आर, इनके बीच का सेपरेशन ये डी आर है, तो टेन वोल्ट बाई डी आर यहाँ इतना इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। सी के यहाँ पर देखते हैं, एक पॉइंट ये, एक पॉइंट ये, इन पॉइंट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस इनके बीच का वही है दस वोल्ट, पर यहाँ डी आर ज्यादा है उसके कंपैरिजन में। ए पर देखते हैं, यहाँ भी डी आर ज्यादा है और ए के लिए इन पॉइंट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस आप यहाँ से देखें दस वोल्ट ही आ रहा है। तो जहां डी आर सबसे कम होगा, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस ए के आसपास, बी के आसपास, सी के आसपास जो मैंने पॉइंट्स बनाकर देख रहा हूँ वो तो टेन टेन वोल्ट है, तो जहां डी आर कम होगा वहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड ज्यादा आएगा। इसका मतलब बी वाला जो पॉइंट है वहां इलेक्ट्रिक फील्ड सबसे ज्यादा होना चाहिए। ए बी सी पॉइंट्स का आपस का कंपैरिजन है, तो आंसर आएगा बी। ठीक है भाई, सिंपल सवाल था। सेवनटीन पर आते हैं। Five identical capacitor plates each of area capital A are arranged such that adjacent plates are at a distance of d apart. दो लगातार प्लेट्स के बीच का सेपरेशन d है। Plates are connected to a source of EMF V volt. Cell का वोल्टेज EMF V है। Charge on plate number one and on plate number four. Plate number one पे चार्ज निकालना है और फोर पर निकालना है। तो इस तरह के क्वेश्चंस कैसे करते हैं, जैसे प्लेट नंबर वन और फाइव को आपस में कनेक्ट कर रखा है, तो अगर प्लेट नंबर वन का पोटेंशियल मान लो वन है तो फाइव का पोटेंशियल को भी वन से डिनोट कर सकते हैं। प्लेट नंबर टू और फोर आपस में कनेक्टेड हैं, टू और फोर, तो अगर प्लेट नंबर टू के पोटेंशियल को सिंबल टू से डिनोट करता हूं तो फोर का पोटेंशियल भी उसी से डिनोट करूंगा। थ्री का पोटेंशियल थ्री से सिर्फ डिनोट कर रहा हूं। अलग से पॉइंट बनाते हैं, point number one, point number two, point number three. अब एक्चुअल डायग्राम में देखते हैं, प्लेट वन और टू के बीच का ये कैपेसिटर, इस डायग्राम में लगाता हूं नीचे, वन और टू के बीच में कैपेसिटर लगा दिया।
टू और थ्री के बीच में कैपेसिटर, टू और थ्री के बीच में कैपेसिटर लगा दिया। थ्री और फोर के बीच में कैपेसिटर, और फोर वाला जो है वो तो सेम टू वाले पोटेंशियल पर था, तो टू और फोर वाले सेम पर थे, है ना, वन और फाइव वाले सेम पोटेंशियल पर थे। हाँ, तो डायग्राम में थ्री और फोर के बीच का पोटेंशियल इस नीचे वाले डायग्राम में थ्री और फोर के बीच में ऐसे लगाऊंगा। ऊपर दिए गए डायग्राम में प्लेट फोर और फाइव के बीच का पोटेंशियल का मतलब एक तरह से ऊपर डायग्राम में देखो वन और टू के बीच का, तो वन और टू के बीच में एक और लगा दो। सेल का एक टर्मिनल है टू पर, देखो ये टू है, और दूसरा टर्मिनल है थ्री पर, तो सेल का एक टर्मिनल है टू पर, है ना, और एक टर्मिनल है थ्री पर। वी वोल्ट का सेल था। ये मैंने सेल का हाई पोलरिटी थ्री की तरफ क्यों लगाई, इस डायग्राम को देखते हुए सेल की हाई पोलरिटी थ्री की तरफ थी। ये दोनों कैपेसिटर, इनके अक्रॉस तो पोटेंशियल ड्रॉप ही नहीं है, इसका मतलब इन पे तो जीरो जीरो चार्जेस होंगे, जीरो जीरो। जबकि जो राइट साइड में सर्किट दिख रहा है इसकी बात करें तो अगर ये सी है और ये सी है, दोनों पैरेलल में तो टू सी बनेगा, इनके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस वी है, तो मैं कह सकता हूँ डायग्राम से दिख रहा है कि अगर मैं यहाँ जीरो या वी मान लूँ तो यहाँ जीरो या वी हो जाएगा, इस पे भी C V minus C V charges, इस पे C V minus C V charges, सही बात है। अब सवाल क्या था देखते हैं। Charge on plate number one, plate number one को ऊपर डायग्राम में देखना, ये प्लेट नंबर वन है। इस प्लेट नंबर वन का टू के साथ जो कैपेसिटर बन रहा है, प्लेट नंबर वन का टू के साथ जो कैपेसिटर बन रहा है <coughs> उसमें प्लेट नंबर वन की तरफ वाला चार्ज ये कितना है, जीरो, तो ये तो आ गया जीरो। प्लेट नंबर फोर का चार्ज बताना है। प्लेट नंबर फोर को ऊपर डायग्राम में देखो, ये वाली प्लेट, ये प्लेट लेफ्ट साइड में थ्री के साथ भी कैपेसिटर बना रही है और राइट साइड में फाइव के साथ बना रही है। अब नीचे वाला डायग्राम में देखते हैं, फोर ऊपर वाले डायग्राम में फोर और वन के बीच का कैपेसिटर, नीचे वाले डायग्राम में वो टू और वन के बीच में मिलेगा मुझे, टू और वन के बीच में जैसे ये वाला। और ऊपर वाले डायग्राम में प्लेट फोर और थ्री के बीच का कैपेसिटर, नीचे वाले डायग्राम में टर्मिनल टू और थ्री के बीच में, टू और थ्री के बीच में मान लो ये वाला है। अब ढंग से देखना भाई, ऊपर वाले डायग्राम में प्लेट फोर जिसका टर्मिनल एक तरह से पोटेंशियल वाइज टू था, और प्लेट थ्री के बीच का ये कैपेसिटर जो था ना, टू और थ्री के बीच का, नीचे वाले डायग्राम में ये वाला कैपेसिटर, इसमें प्लेट नंबर फोर की जो राइट वाली सरफेस है वो एक तरह से इस नीचे वाले डायग्राम में ये वाली प्लेट है जिसपे चार्ज कितना है सीवी, और ऊपर डायग्राम में फोर और फाइव के बीच का जो कैपेसिटर है इसमें प्लेट नंबर फोर की जो राइट वाली सरफेस है वो इस वाले डायग्राम में एक तरह से ये है जिसपे जीरो चार्ज है, तो आंसर आ जाएगा सीवी चार्ज। चलो बढ़े आगे। Maximum kinetic energy of electron emitted in photoelectric effect is linearly dependent on the, ये मैंने साइड में एक डायग्राम बता रखा है बस कि इन्होंने, है ना, हेनरिच हर्ट्ज ने ये एक्सपेरिमेंट करके बताया था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में। खैर उससे खैर सवाल सॉल्व होना नहीं है अपन से, है ना, उस नॉलेज से, नॉलेज तो पढ़ाई वाली काम आनी है। Maximum kinetic energy of photo electrons को ये पूछ रहे हैं कि लीनियरली डिपेंडेंट ऑन द, किस पे लीनियरली डिपेंड करता था, तो आपको आइडिया होना चाहिए के मैक्स जो होता था वो हम क्या लिखते थे, आने वाले फोटोन की एनर्जी <coughs> माइनस फाइव। इसका मतलब बोल सकता हूं कि के मैक्स लाइट की फ्रीक्वेंसी के साथ लीनियरली डिपेंडेंट है, तो इसका मतलब यहां पर आ जाएगा लाइट की फ्रीक्वेंसी, लिखा भी है ना of the incident radiation, radiation के बारे में पूछा है तो जो लाइट आ रही है उसकी फ्रीक्वेंसी के वो लीनियरली डिपेंडेंट है या डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। 19 पर आते हैं, sound waves of frequency 660 hertz, sound की फ्रीक्वेंसी गिवन है, ठीक है भाई। <coughs> साउंड की स्पीड दे रखी है, यहां से एक काम करते हैं, आप जानते हैं v equals to F lambda होता है, लैम्डा आ जाएगा v by F, तो लैम्डा कितना आ गया हाफ मीटर। अब ये बोल रहे हैं साउंड जाके टकराता है एक परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग वॉल से, तो एक वॉल बना लेते हैं, यहां से साउंड वेव आ रहे हैं ऐसे, और टकरा के वेव रिफ्लेक्ट भी हो रही होगी। ये इंसिडेंट वेव और रिफ्लेक्टेड वेव के सुपर पोजीशन से स्टैंडिंग वेव बनेगी, ठीक है भाई। जैसे हम स्टैंडिंग वेव बनाते हैं और अगर मैं स्ट्रिंग से कंपैरिजन करूं तो यहाँ पर यहाँ नोड बनता था स्ट्रिंग में, फिर एंटी, ये नोड, ये एंटी नोड, ये नोड, इस तरह से। ये बोल रहे हैं shortest distance from the wall at which the air particles have maximum amplitude of vibration. ढंग से पढ़ना है सवाल को, इस दीवार से, वॉल से वो मिनिमम डिस्टेंस बतानी है जहां पर एयर के पार्टिकल्स का एम्पलीट्यूड मैक्सिमम होगा। जहां एयर के पार्टिकल्स का एम्पलीट्यूड मैक्सिमम होगा, इसका मतलब एंटीनोड ढूंढना है मुझे, एंटीनोड, डिस्प्लेसमेंट का एंटीनोड। तो इस डायग्राम में मैंने एंटीनोड ही दिखा रखा है आपको डिस्प्लेसमेंट का, तो ये डिस्टेंस बतानी है ये, क्योंकि एंटीनोड तो आगे भी आएगा, पर मिनिमम डिस्टेंस मतलब ये वाली नोड और एंटीनोड लगातार अगर है उनके बीच का सेपरेशन लैम्डा बाय फोर होता है, लैम्डा आया था हाफ, तो लैम्डा बाय फोर कर देंगे तो कितना आ जाएगा one by eight metre, one by eight metre. Simple सवाल था। चलो आगे बढ़े, ट्रू फॉल्स टाइप, बस ये बताना है कि स्टेटमेंट ट्रू है फॉल्स है। Two slits in a Young's double slit experiment are illuminated by two different sodium lamps. ये ढंग से पढ़ लें, डिफरेंट सोडियम लैम्प से हमने उन स्लिट्स पर लाइट भेजी है जिनकी वेवलेंथ सेम थी। ये बोल रहे हैं no interference pattern will be observed on the screen. ये बिल्कुल ट्रू लिखा हुआ है। क्यों लिखा है ट्रू? हम जानते हैं कि अगर दो अलग-अलग सोर्स से लाइट को भेजा जाएगा तो हर सोर्स की दुनिया में अपनी अलग-अलग फ्रीक्वेंसी होती है। तो जो दो सोर्सेज हैं वो डिफरेंट फ्रीक्वेंसी के सोर्सेज हैं, उनसे इंटरफेरेंस होगा तो इंटरफेरेंस तो हो जाएगा, वेव जाके मिलेंगी, इंटरफेरेंस पैटर्न बनेगा, लेकिन जो इंटरफेरेंस होगा वो अनस्टेबल होता है, वो टाइम के साथ वेरी करता है। मतलब स्क्रीन के किसी भी पॉइंट पर अगर मैं देखता हूं, मान लो वहां किसी इंस्टेंट पर दोनों कलर से जो लाइट पहुं-, दोनों सोर्सेज से या स्लिट से जो लाइट पहुंची उनका मैक्सिमा बना किसी इंस्टेंट पर, तो उसी लोकेशन पर टाइम के साथ वो वेरी करेगा, थोड़ी देर के बाद वहीं मिनिमा बन जाएगा, फिर मैक्सिमा बनेगा, फिर मिनिमा बनेगा। तो फ्लक्चुएशंस इतने तगड़े होते हैं, इतने जल्दी जल्दी होते हैं, क्योंकि लाइट की फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा होती है। तो वो फ्रीक्वेंसी ज्यादा है मतलब एक सेकंड में मान लो वो उसी पॉइंट पर मैक्सिमा मिनिमा मान लो एक लाख बार बना, या पचास हजार बार बना, तो हम उसको ऑब्जर्व नहीं कर पाएँगे। बनेगा तो सही, पर हम उसको ऑब्जर्व नहीं कर पाएँगे। ये बोल रहे हैं विल बी ऑब्जर्व्ड, तो ऑब्जर्व नहीं कर पाएँगे, इसलिए ये स्टेटमेंट अच्छा हाँ सही है ना, no interference pattern will be observed, है ना। आगे बढ़ते हैं। हाँ, अगर वो, तो इससे ये भी समझ में आता है कि यंग ने क्या करा था, एक सिंगल सोर्स लिया था, वहाँ से फिर लाइट भेजी थी दो अलग-अलग स्लिट्स पर। उससे फायदा क्या हुआ, सोर्स तो एक यूनिक था, तो दोनों स्लिट से जो लाइट पहुँच रही थी वो एक तरह से एक ही सोर्स से निकल कर गई थी, तो उनके बीच में कोई भी इनिशियल पाथ डिफरेंस या इनिशियल फेज डिफरेंस क्रिएट नहीं हुआ था, <coughs> तो वहाँ पर स्टेबल टाइप का इंटरफेरेंस पैटर्न बना था। आगे देखें, ये projectile fired from the ground follows a parabolic path. हमने ग्राउंड से एक पार्टिकल को थ्रो किया और हमको पता है कि वो इस तरह के पैराबोलिक पाथ पे जाता है। The speed of the projectile is minimum at the top of its path. सही बात है, उसके टॉप मोस्ट पॉइंट पर उसकी जो स्पीड होती है वो मिनिमम होती है। जैसे अगर यहाँ यू है तो यहाँ पर वेलोसिटी का वर्टिकल कंपोनेंट जीरो हो जाता है और सिर्फ क्या बचता है, u cos theta. By default हम मान के चल रहे हैं कि सिर्फ mg वाला फोर्स यहाँ पर लग रहा है। ये मैंने ऐसी एक बस डायग्राम आपके सामने बना दिया है ना, इसका कोई यूज नहीं है, ऐसी एक बस थोड़ा सा दिखे कि हाँ देखो ये पार्टिकल जो निकल रहे हैं ना इस टेबल के यहाँ से, ये पैराबोलिक पाथ पर प्रोजेक्टाइल मोशन करते हुए चारों तरफ जा रहे हैं। पर सवाल इससे सॉल्व नहीं होगा, सवाल तो आपको नॉलेज होनी चाहिए। आगे बढ़े, करते हैं क्वेश्चन नंबर 22। दो डायग्राम दिए हुए हैं, ए वाला डायग्राम, बी वाला डायग्राम, है ना। क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, काम की बात पर आते हैं। The acceleration of M is same in both the cases. दोनों केस में इनका कहना है कि एम वाले ब्लॉक का एक्सेलेरेशन सेम होगा। कैलकुलेट कर लेते हैं। जैसे ए वाले डायग्राम की बात करते हैं, माना कि इसका एक्सेलेरेशन नीचे ए, तो स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट से इसका ऊपर ए, रस्सी में टेंशन टी मान लेते हैं। एक एक ब्लॉक पर न्यूटन्स लॉ अप्लाई करते हैं, जैसे टू एम पर in the direction of acceleration net force equals to mass into acceleration. M वाले पर in the direction of acceleration net force equals to mass into acceleration, दोनों को ऐड कर दूँगा, इधर एम जी आएगा, इधर थ्री एम ए आएगा, ए कितना आ जाएगा जी बाय थ्री। ठीक है भाई, फर्स्ट वाले केस में एक्सेलेरेशन दोनों ही ब्लॉक्स का कितना है जी बाय थ्री। सेकंड केस में हमने इस रस्सी के इस एंड पर कितना फोर्स लगाया टू एम जी। हम जानते हैं कि हम किसी भी मासलेस स्ट्रिंग पर स्ट्रिंग के अलोंग जितना फोर्स लगाते हैं उतनी टेंशन उस स्ट्रिंग में सब जगह डेवलप हो जाती है। तो स्ट्रिंग में टेंशन टू एम जी डेवलप हो गई। तो इस वाले ब्लॉक का एफ बी डी बना रहा हूँ यहीं पर, नीचे लग रहा है ग्रेविटेशनल फोर्स एम जी, ऊपर स्ट्रिंग का टेंशन फोर्स टू एम जी, तो नेट फोर्स आया ऊपर एम जी, तो एक्सेलेरेशन जो है, एक्सेलेरेशन ए डैश बोल देता हूँ, वो आएगा net force that is M G divide by उस ब्लॉक का मास, तो आया जी। तो उन्होंने जो बोला था ना the acceleration of M is the same in both the cases, तो गलत बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, झूठ बोले तो फॉल्स। बढ़े आगे, a plane wave of sound travelling in air, है ना, एक प्लेन बाउंड्री बना लेते हैं। एक तो साउंड वेव आती है एयर मीडियम से, ये साउंड वेव आई एयर मीडियम से, नॉर्मल लाइन बना के रख लेते हैं एक बार, ये मान लेते हैं नॉर्मल है इस इंटरफेस के लिए। The angle of incidence is 60 degree, 60 degree angle पर ये आती है। Assuming Snell's law to be valid for sound wave, मान लेते हैं कि चलो साउंड के लिए भी स्नेल्स लॉ वैलिड है, ठीक है। ये वैसे स्नेल जो साइंटिस्ट हैं उनका मैंने फोटोग्राफ दिखा रखा है, इन्होंने 1961 में स्नेल्स लॉ दिया था, पर लाइट के लिए है ना, यहाँ पर क्या साउंड की बात चल रही है। It follows that the sound wave will be refracted into water away from the normal. हमको ये पता करना है कि रिफ्रैक्शन के बाद वो जो वेव है वो नॉर्मल की तरफ बेंड होगी या नॉर्मल से दूर की तरफ। देखो लाइट के केस में तो हमको पता है कि रेयरर से डेंसर में जाती थी तो नॉर्मल की तरफ बेंड होती थी, पर साउंड के लिए रेयरर कौन सा है डेंसर कौन सा है वो देखना पड़ेगा। साउंड की स्पीड का जो फॉर्मूला होता है ना बच्चों, वो होता है root of Young's modulus by density, है ना। और ये इंफॉर्मेटिव सवाल हो गया एक तरह से। इधर जो है पानी है, पानी के लिए ये जो यंग्स मॉडुलस बाय डेंसिटी, ये जो रेशियो आता है ये एयर के कंपैरिजन में ज्यादा आता है, काफी ज्यादा आता है, है ना। इसका मतलब यहाँ पर स्पीड ऑफ साउंड जो होगा इन वाटर वो ज्यादा होगा speed of sound in air से, ठीक है ना। तो और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम जो डिफाइन करते थे लाइट के लिए वो सी बाय बी होता था, जो जिस मीडियम में जितना ज्यादा वी होगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उतना ही कम होगा। तो अभी अभी बात की अपन ने कि साउंड की स्पीड वाटर में ज्यादा है, तो वाटर का refractive index N water, sound की बात चल रही है साउंड के लिए एन एयर, तो वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा है एयर से, N water is greater than N air. तो एक तरह से साउंड की बात करो तो लाइट रेयरर मीडियम से डेंसर में जा रही है, इसका मतलब नॉर्मल से दूर की तरफ बेंड होगी। तो इन्होंने जो बोला, इन्होंने भी शायद ये बोला है अवे फ्रॉम द नॉर्मल, मतलब ये सच बोल रहे हैं। आंसर क्या आएगा? ट्रू। चलो आगे बढ़े। A simple pendulum with a bob of mass m swings with an angular amplitude of 40 degree. एक सिंपल पेंडुलम है, ये सिंपल पेंडुलम, इसका एंगुलर एम्पलीट्यूड मतलब ये अपनी इक्विलिब्रियम पोजीशन या मीन पोजीशन, ये मीन पोजीशन होगी, से ज्यादा से ज्यादा 40 डिग्री एंगल तक जाता होगा, वहाँ एक मोमेंट के लिए रुकता होगा, फिर वापस आएगा। When its angular displacement is 20 degree, जब उसका एंगुलर डिस्प्लेसमेंट 20 डिग्री है, मतलब वो यहाँ कहीं से पास हो रहा है, यहाँ से कहीं से पास हो रहा हो सकता है ऊपर जा रहा हो सकता है नीचे आ रहा हो, पर उसके पास कुछ ना कुछ स्पीड तो जरूर होगी, ये तो कंफर्म है। ये बोल रहे हैं tension in the string is greater than M G cos 20, तो ये तो सीधे सीधे सर्कुलर मोशन का बहुत बेसिक सवाल हो गया। एफबीडी बनाते हैं, टी इधर एम जी नीचे, और टुवर्ड सेंटर, सर्कल का सेंटर ये है, सेंटर की तरफ लगने वाला नेट फोर्स आप डायग्राम में देखें, T minus M G cos 20 equals to mass into centripetal acceleration, रस्सी की लंबाई को एल मान लेता हूँ, ठीक है भाई। यहाँ से साफ दिख रहा है कि टी आ रहा है M G cos 20 plus something, इसका मतलब टेंशन की वैल्यू एम जी कॉस 20 से ज्यादा है। इन्होंने भी यही बोला है, मतलब ये सच बोल रहे हैं, ये सच सच को इंग्लिश में बोलते हैं, जिनको इंग्लिश ज़्यादा आती है उनके लिए ट्रू बोल रहे हैं। आगे बढ़े, फिर से इंफॉर्मेटिव सवाल है, नॉलेज भी रिक्वायर्ड है और थोड़ी सी इंफॉर्मेशन ही पता होनी चाहिए। It is possible to put an artificial satellite into orbit in such a way that it will always remain directly over New Delhi. ये बोल रहे हैं कि क्या हम किसी आर्टिफिशियल सैटेलाइट को न्यू दिल्ली के ठीक ऊपर इस तरह से इस तरह की ऑर्बिट में रख सकते हैं जिससे कि वो हमेशा न्यू दिल्ली के ऊपर रहे। मैंने एक फोटोग्राफ आपके लिए सामने रखा है। ये ये रेड वाली लाइन जो है ना, ये पूरा इक्वेटर को डिनोट कर रही है और हमारा जो इंडिया है वो ये रहा यहाँ पर। बस ये बताना चाह रहा हूँ, न्यू दिल्ली इंडिया के अंदर यहाँ कहीं होगा, तो न्यू दिल्ली इक्वेटर पर नहीं आ रहा है। इस डायग्राम का सिर्फ इतना सा यूज था। तो जो इन्फॉर्मेटिव वाली बात कह रहा था ना कि थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए कि न्यू दिल्ली या इंडिया जो है वो इक्वेटर पर नहीं है। तो अगर मैं अब अर्थ का डायग्राम बनाकर ग्रेविटेशन चैप्टर की बातें करूंगा चालू, अर्थ अपनी एक्सिस के अबाउट ऐसे रोटेट होती है और ये इक्वेटर है। दिल्ली यहाँ कहीं पर है, मान लेते हैं फॉर एग्जाम्पल दिल्ली। मैं चाहता हूँ एक सैटेलाइट जो हमेशा दिल्ली के ठीक ऊपर रहे, दिल्ली के ठीक ऊपर मतलब यहाँ कहीं सैटेलाइट को मैं रखना चाहता हूँ। अब अगर हमेशा ठीक ऊपर रखना है मतलब मैं चाहता हूँ कि सैटेलाइट इस तरह से रिवॉल्यूशन करे, सेम वही ओमेगा जो अर्थ का ओमेगा है, पर ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि किसी भी इंस्टेंट पर अगर सैटेलाइट पर लगने वाला फोर्स देखो तो वो अर्थ के कारण, अर्थ के कारण ऐसे एम जी फोर्स लग रहा होगा या G M one M two by R square बोल दो। इस फोर्स का जो कंपोनेंट इधर की तरफ आ रहा है वो तो सैटेलाइट को सर्कुलर ट्रैक पर घुमा देगा, लेकिन जो कंपोनेंट इधर आ रहा है उसको कोई बैलेंस नहीं कर पाएगा, तो फिर वो सैटेलाइट इस प्लेन या इस वाली डायरेक्शन में इक्विलिब्रियम में रह नहीं सकता। इसलिए जो ये बोल रहे हैं ना कि it is possible to put, ये बोल रहे हैं पॉसिबल है, मतलब ये झूठ बोल रहे हैं, फॉल्स। ठीक है, आगे बढ़े भाई, डिस्क्रिप्टिव टाइप, मतलब जिसमें हमको एक तरह से आज के जमाने में जो इंटीजर टाइप होते हैं ना, जिसमें पूरा सॉल्व करके आंसर निकाल के बताना होता है, उन दिनों में थोड़ी कैलकुलेशन खराब आया करती थी क्योंकि कैलकुलेटर अलाउ, अलाउ होते थे, ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि मैंने जो पुराने पेपर्स अटेम्प्ट किए हैं 1978 से लेकर अभी तक, कई जगह मुझे ऐसा फील आया कि हाँ कैलकुलेटर यूज में लेने देते होंगे, मुझे पता नहीं है। अगर आपको आइडिया हो या आपके पापा ने उस टाइम एग्जाम दिया हो, किसी ने एग्जाम दिया हो, तो आप जरूर कमेंट में बताना कि उस जमाने में क्या कैलकुलेटर अलाउड होते थे, है ना, और इस तरह की जो भी बातें आप बता सकते हैं जरूर कमेंट में बताएं। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 जो है वो ईएमएफ चैप्टर पर बेस्ड है। ये पार्टिकल जिसका मास गिवन है, जिस पर कितना चार्ज है ये पता है, वो एंटर होता है इस फील्ड के अंदर। लाइन डायग्राम दिखा रखा है आपको। फील्ड की स्ट्रेंथ है 1 टेस्ला, फील्ड जो है वो इनवर्ड डायरेक्शन में है और पार्टिकल की स्पीड दे रखी है, इतनी स्पीड से एंटर हुआ था। ठीक है भाई, पहले एक काम करते हैं, डायग्राम बना लेते हैं, थोड़ा सा बड़ा डायग्राम।
इस लाइन के लेफ्ट साइड में मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, राइट साइड में यूनिफॉर्म इनवर्ड मैग्नेटिक फील्ड हमने लगा रखा है। मैं वेरिएबल में देख लेता हूँ बी है ना, वैल्यू बाद में पुट कर लेंगे। और डायग्राम में दिखा रखा है कि वो चार्ज पार्टिकल पॉइंट ई से एंटर हुआ था, ऐसे कुछ we speed से 45 डिग्री का एंगल बनाते हुए, ये क्वेश्चन में गिवन है। फिर वो कहीं ना कहीं से निकल के गया, डायग्राम के अकॉर्डिंग अगर मैं देखूं तो वो ऐसे निकल के गया, यहाँ से थीटा एंगल से पॉइंट एफ से, ये पॉइंट है ई। चलो आगे देखते हैं। Magnetic field is directed along the inward normal to the paper, plane of paper. <coughs> ठीक है। Particle leaves the region of the field at point F. Find the distance EF and the angle theta. हमको E से F तक की डिस्टेंस बतानी है और ये एंगल थीटा पता करना है। देखो भाई, सबसे पहले क्या काम करेंगे इस तरह के क्वेश्चंस में, जहां से पार्टिकल एंटर हो रहा है ना, उसी मोमेंट पर उस पर लगने वाले मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन <coughs> पता कर लेंगे। मैग्नेटिक फोर्स अभी थोड़ी देर पहले एक सवाल में आया था, का फॉर्मूला ये होता है। तो V cross B देखते हैं। V है इस डायग्राम में इधर की तरफ, इधर की तरफ, B है अंदर की तरफ, तो V cross B आएगा इधर की तरफ। आप राइट हैंड रूल से देख सकते हैं। तो चार्ज पार्टिकल पे लगने वाले फोर्स की डायरेक्शन भी आ गई। अब मैं क्या करूंगा, मुझे पता है कि ये पार्टिकल सर्कुलर ट्रैक पर या सर्कुलर आर्क पर मूव करेगा, तो जिस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है उस लाइन के अलोंग सेंटर होगा कहीं ना कहीं सर्कल का सेंटर। डायग्राम वाइज मान लेते हैं कि वो सर्कल का सेंटर ये है। इस सेंटर के अबाउट उस चार्ज पार्टिकल को घुमाते हैं। एक बार एक रफ स्केच बना रहा हूँ, सर्कुलर आर्क बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, जो कि कोशिश कोशिश ही रह पाएगी, इतने अच्छा शायद नहीं बना, बन गया, चलो थोड़ा सा तो काम चला अपना। ये मैंने वो सर्कुलर आर्क ग्रीन कलर के पेन से दिखाया है, ऐसे मिला देते हैं, है ना। अब देखना भाई, मैं यहाँ पर जहां से एंटर हो रहा है एक हॉरिजॉन्टल लाइन बना रहा हूँ, ये वर्टिकल लाइन थी, ये एंगल 45 है तो ये वाला एंगल भी 45 हो जाएगा। ये फोर्स की डायरेक्शन जो दिखा रखी है, ये डायरेक्शन, ये इस वेलोसिटी वेक्टर के परपेंडिकुलर है, मतलब ये पूरा एंगल 90 डिग्री है, ये वाला पूरा एंगल, तो इसका मतलब ये बचा हुआ एंगल 45 हो जाएगा, ये 45 हो जाएगा तो ये वाला 45 हो जाएगा, है ना। वैसे मैं कह सकता हूँ सारे एंगल 45 बन रहे हैं अब तो, तो थीटा तो हमारा आ चुका है 45 डिग्री, एंगल थीटा कितना आ गया 45 degree. Find the distance E F. अब इसी डायग्राम में अपन को डिस्टेंस ई एफ पता करनी है, थोड़ा जूम करके देखें ऐसे, डिस्टेंस ई एफ बोले तो ये वाली लेंथ दिख रहा है, पिंक वाली लेंथ। ये लेंथ निकालने के लिए इसके सर्कुलर ट्रैक की जो रेडियस है उसको आर मान लेता हूँ। ये सर्कुलर ट्रैक की रेडियस है, कहीं से भी देख सकते हो आप, एक ही बात है, सेंटर से मिलाते हुए ये रेडियस are है। हम सर्कुलर ट्रैक की रेडियस फॉर्मूले से पता कर सकते हैं। फॉर्मूला होता है M V by Q B, है ना। सारे वैल्यूज गिवन है, आप पुट कर दीजिएगा। अब ई से एफ तक की डिस्टेंस निकालने के लिए आप देखना, मैं एक ट्रायंगल आपको दिखाता हूँ डायग्राम में, ये वाला ट्रायंगल, ये ये, ये है ना, सारे एंगल 45 आए थे। अगर ये आर है तो ये वाला भी आर बाय रूट टू, ये भी आर बाय रूट टू, तो ई से एफ तक की डिस्टेंस का आधा जो है ना वो आर बाय रूट टू आ गया। तो हमारे पास जो ई से एफ तक की डिस्टेंस आएगी ई एफ, वो आ जाएगी two times, two times R by root two, मतलब रूट टू टाइम्स आर। तो हमारा आंसर होगा root two times M V by Q B. इसमें वैल्यू पुट करके मैं छोड़ देता हूँ, आप चाहें तो पूरा सॉल्व करके देख लीजिएगा। मास कितना गिवन था भाई, मास one point six into ten to power minus twenty seven. इतनी गंदी वैल्यूज क्यों देते थे यार, अच्छी वैल्यू दे रहे हो, कंसेप्ट तो चेक करना है आपको। चार्ज है one point six into ten to power minus nineteen, one point six into ten to power minus nineteen, ये चार्ज था ना, नीचे आएगा charge one point six into ten to power minus nineteen into speed v, v कहाँ गया, ten to power seven, ten to power seven, magnetic field था वन टेस्ला। वैसे इतनी गंदी वैल्यूज भी नहीं है, मैंने ऐसे ही गुस्सा निकाल दिया गंदी वैल्यूज वाला इनके ऊपर। Root two ten to power minus nineteen ऊपर जाएगा सात के साथ मिलके दस की पावर छब्बीस बन जाएगा, है ना, तो फिर भी ten to power minus one आएगा, तो डिवाइड बाय टेन, ये होता है one point four one four divide by ten, मतलब आंसर आएगा zero point one four one four metre. ठीक है भाई, ये हो गया क्वेश्चन का। आप अगर ढंग से देखें तो ए वाला पार्ट सॉल्व कराया भी हमने, ए वाला, ये वाला। बी पर आते हैं। If the direction of field is along the outward normal to the plane of the paper, अगर हम फील्ड की डायरेक्शन बाहर की तरफ कर देते, कोई बात नहीं है, इसको हटा देते और समझते हैं। देखो भाई, इस बार हमने क्या करा, सब कुछ सेम रख, रखते हुए फील्ड की डायरेक्शन बाहर की तरफ रखी, है ना, और उसी तरह से हमने यहां से एंटर कराया था ऐसे 45 डिग्री एंगल बनाते हुए। Find the time spent by the particle in the region of magnetic field, <coughs> कितने देर तक वो मैग्नेटिक फील्ड में रहेगा। अब देखो वापस वही तरीका, एंटर होते ही फोर्स की डायरेक्शन देखना, वी वेक्टर इधर की तरफ, वी वेक्टर, बी है बाहर की तरफ, तो वी क्रॉस बी आप देखोगे तो इस लाइन के अलोंग आएगा, इस लाइन के अलोंग उसका सेंटर कहीं भी मान लो डायग्राम में, ये मान लेते हैं, है ना, इस सेंटर के अबाउट उसको घुमा देते हैं, इस सेंटर के अबाउट घुमाओ, अरे ये कैसा बन गया, ऐसा कुछ बना देते हैं, सही है ना, और इसको इधर दिखा देते हैं, बिल्कुल सिमेट्रिकली ये यहां से ऐसे बाहर आएगा। सारे एंगल 45 बन रहे थे, तो अगर मैं यहाँ पर ये देखूं कि सेंटर, सर्कुलर ट्रैक के सेंटर के अबाउट ये 45, ये 45, ये 90, तो मैग्नेटिक फील्ड में 270 डिग्री रोटेट करता है वो। तो कितनी देर तक रहा होगा? अगर वो कंप्लीट एक 360 डिग्री का रोटेशन करता तो उसको टाइम टी लगता। यूनिट डिग्री अगर वो रहा होगा रोटेट करेगा तो इतना टाइम लगेगा, तो 270 के लिए इतना लगेगा, तो थ्री टी बाय फोर ये आपका आंसर हो जाएगा। और सॉल्व करें, थ्री बाय फोर, टी क्या होता है बच्चों, two pi M by Q B. सारी वैल्यूज दे रखी है, आप पुट कर देना, टाइम आपका आ जाएगा। ठीक है, आंसर लास्ट में लिखे हुए हैं इस पीडीएफ में, ये पीडीएफ मैं शेयर भी करता हूँ साथ साथ, है ना, लिंक जो मैं दूँगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप लिंक पर क्लिक कर कर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 27, मैंने एक फोटोग्राफ लगा रखा है, है ना, आ, आप समझ सकते हैं क्या कि ये किन का फोटो होगा? मैंने लिखा नहीं है जानबूझ के, क्वेश्चन को देखकर आइडिया लगाओ यार। बायंट फोर्स लग रहा है, आर्किमिडीज प्रिंसिपल सुना होगा तुमने, तो ये जो आर्किमिडीज हम नाम जानते हैं उन्हीं का फोटो है, उन्होंने ये प्रिंसिपल के बारे में उस टाइम बताया था। खैर, पर वापस वही बात कि आर्किमिडीज हैं, उन्होंने प्रिंसिपल बताया था, इनको तो सब आता था, हमको अगर नहीं आता होगा ना तो हम क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएँगे। A wooden plank of length 1 meter and uniform cross section is hinged at one end to the bottom of a tank. Diagram बना हुआ है कितना प्यारा। टैंक को हमने भर रखा है 0.5 मीटर हाइट तक। इसी डायग्राम को यूज में ले लेते हैं ना यार, क्यों अपन जबरदस्ती अलग से डायग्राम बनाए। Specific gravity of the plank, ये जो प्लैंक है ना, प्लैंक, इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी या डेंसिटी है 0.5, मतलब डेंसिटी ऑफ प्लैंक जो है वो डेंसिटी ऑफ वाटर का आधा है। आप जानते हो ना, स्पेसिफिक डेंसिटी का फॉर्मूला होता है density of object upon density of water, ये होता है ना। चलो आगे देखते हैं। Find the angle theta, diagram में एक एंगल थीटा दिखा रखा है जो कि इस प्लैंक ने या रॉड ने वर्टिकल से बना रखा है इन द इक्विलिब्रियम पोजीशन। तो कुछ नहीं करना है हमको, सीधे सीधे पहले स्टेप तो होना चाहिए <coughs> इस प्लैंक या रॉड पर लगने वाले सारे एक्सटर्नल फोर्स दिखाते हैं। रॉड की लेंथ 1 मीटर थी, यूनिफॉर्म रॉड है लिखा हुआ है, है ना। तो इसके मिड पॉइंट पर, ये मिड पॉइंट है, लगने वाला जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो है mass of rod into G. इस पर लगने वाला बायंट फोर्स वो मैं बोल सकता हूँ सेंटर ऑफ बायंसी पर लगेगा। सेंटर ऑफ बायंसी मैं ऐसे ढूंढूँगा कि जो डूबा हुआ पार्ट है इसका, इस रॉड का डूबा हुआ पार्ट है बच्चों ये वाला, और थोड़ा सा ऐसा करके दिखाऊं, ये डूबा हुआ पार्ट है। डूबे हुए पार्ट का जो सेंटर ऑफ मास है, एक तरह से डूबे हुए पार्ट का जो मिड पॉइंट बोल देता हूँ यहाँ सिंपल शब्दों में, इस पे लग रहा होगा बायंट फोर्स, एफ बी से डिनोट कर रहा हूँ, ठीक है। उसके अलावा जहाँ से हमने हिंज कर रखा है यहाँ से हिंज के नॉर्मल फोर्सेस आ रहे होंगे, मान लो suppose N X N Y, ये इस रॉड पर लगने वाले सारे फोर्स हो गए। अब अगर रॉड इक्विलिब्रियम में है तो इस पर नेट टॉर्क भी जीरो होगा, नेट फोर्स भी जीरो होगा। मैं इस हिंज के अबाउट नेट टॉर्क बैलेंस करने वाला हूँ, नेट टॉर्क जीरो करने वाला हूँ।
ये जो हिंज फोर्स है एन एक्स एन वाई के टॉर्क तो जीरो आएंगे, तो एम जी का टॉर्क लिखेंगे जो कि क्लॉकवाइज सेंस में आ रहा है, और बाइंड फोर्स का टॉर्क एंटी क्लॉकवाइज है, तो दोनों के टॉर्क को लिखूंगा और बैलेंस कर दूंगा। एम जी का टॉर्क लिखते हैं। रॉड का मास, तो रॉड की लेंथ है वन मीटर, है ना। मैं एक बार वेरिएबल, वेरिएबल में लिख देता हूँ, फिर आप वैल्यू पुट करते रहना। रॉड की लेंथ है एल, रॉड का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है ए। ये मैंने क्या लिखा है, रॉड का वॉल्यूम इनटू रॉड या प्लैंक की डेंसिटी है इतनी, ये रॉड का मास लिखा है इनटू जी, अभी सिर्फ एम जी लिखा है मैंने, एम जी इनटू इस एम जी वाली लाइन की इस हिंज से परपेंडिकुलर डिस्टेंस, अगर वो एंगल थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा होगा, और एम जी मिड पॉइंट पर लग रहा था, मतलब एल बाई टू पर लग रहा है हिंज से, तो एल बाई टू का साइन कंपोनेंट आएगा, L by two sine theta. ये मैंने लिखा है एम जी का टॉर्क। बाइंड फोर्स का टॉर्क लिखते हैं। बाइंड फोर्स का फॉर्मूला आप बच्चों जानते होंगे, सबमर्ज्ड वॉल्यूम इनटू लिक्विड की डेंसिटी इनटू जी। इस रॉड का डूबा हुआ वॉल्यूम, अब डायग्राम आप देखना, ये है 0.5, ठीक है। इस वाले ट्रायंगल को देखें, ये जो ट्रायंगल है, ये वाला, ये वाला ट्रायंगल, इस ट्रायंगल में <clears throat> हाइट है 0.5, ठीक है। ये जो रॉड की लेंथ डूबी हुई लेंथ है, अगर मैं डायग्राम में आपको अलग से दिखाऊं, ये वाली लेंथ, इसको मैं थोड़ी देर के लिए एस मान लेता हूं। तो ट्रायंगल में मैं देखूं, ये थीटा था, ये 90 माइनस थीटा है, उधर से वो थीटा हो जाएगा, तो मैं कह सकता हूं, अलग से लिख लेते हैं, वो जो रॉड की लेंथ डूबी हुई है जिसको एस माना है मैंने, एस कॉस थीटा जो है अपना 0.5 के बराबर होना चाहिए। तो एस कितना आएगा भाई, 0.5 बाय कॉस थीटा। अब आते हैं submerged volume of rod, rod का डूबा हुआ वॉल्यूम, तो रॉड की डूबी हुई लेंथ है एस, एस बोले तो 0.5 बाय कॉस थीटा, ये तो डूबी हुई length into area of cross section, ये सबमर्ज्ड वॉल्यूम आ गया, इनटू लिक्विड की डेंसिटी वाटर है इनटू जी। ये मैंने बाइंड फोर्स लिखा है अभी, पर मुझे टॉर्क लिखना था। अब बाइंड फोर्स वाली जो लाइन है ना, हिंज से ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है। अगर ये डूबी हुई लेंथ एस थी तो बाइंड फोर्स उसके मिड पॉइंट पे लग रहा है एस बाई टू पर, तो यहाँ पर जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस आएगी वो आएगी S by two sine theta, तो S by two sine theta. इस इक्वेशन में आप सारी वैल्यू ऊपर गिवन है, पुट करके आंसर निकाल सकते हैं ना। आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर 28। ये रोटेशन या रिजिड बॉडी डायनेमिक्स पर बेस्ड सिंपल सा सवाल, एंगुलर मोमेंटम का सवाल है। Particle is projected at t बराबर जीरो, डायग्राम बना के दिया हुआ है, from a point P on the ground with speed v naught at an angle 45 to the horizontal. Find the magnitude and direction of the angular momentum of particle about point P at time t बराबर v naught by g। मैं तो जनरल सॉल्व करके बता रहा हूँ। देखो, मान लो किसी जनरल टाइम t पर पार्टिकल यहाँ पर था, उस पे लगने वाला नेट फोर्स mg है। मैं इसको बहुत सिंपल तरह से बता रहा हूँ। पॉइंट P के अबाउट आप रिजल्टेंट टॉर्क लिखें तो सिर्फ mg का ही टॉर्क आएगा, mg इंटू ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस। इस परपेंडिकुलर डिस्टेंस को ऐसे लिख सकता हूं मैं, वेलोसिटी का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जो कि कांस्टेंट होता है प्रोजेक्टाइल में इनटू लगने वाला टाइम।
<clears throat> तो मैंने क्या लिखा, एम जी का टॉर्क लिखा है पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन के अबाउट, और यही नेट टॉर्क भी है क्योंकि और तो कोई फोर्स लग नहीं रहा। नेट टॉर्क होता है बच्चों D L by D T, D T को क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे और इंटीग्रेशन मचा देंगे, तो M G V naught by two root two T D T equals to D L integration. T equals to zero पर जब पार्टिकल यहीं पर था तो उसका वेलोसिटी वेक्टर इसी पी से पास हो रहा है, तो उसका एंगुलर मोमेंटम जीरो था। वो जो टाइम दिए लिखा हुआ है वी नॉट बाय जी, तब मान लो एंगुलर मोमेंटम एल नॉट है। सॉल्व करके देखें, M G V naught by root two, T square by two हो जाएगा, तो बाय टू यहाँ लिख देते हैं और टी स्क्वायर यहाँ लिख देते हैं, ठीक है, इक्वल्स टू एंगुलर मोमेंटम। तो हमारा आंसर आ गया एंगुलर मोमेंटम का M V naught cube upon two root two G. ठीक है भाई, किसी को ऐसे नहीं करना था, मान लो कोई बोले कि नहीं सर मुझे तो आप ये टॉर्क वॉर्क मत बताओ, आप तो है ना बेसिक से करके बताओ इसको। बेसिक से कर लेते हैं भाई। <coughs> कैसे करते हैं बेसिक से कि भाई जो टाइम दे रखा है उस टाइम पर पहले पार्टिकल की वेलोसिटी पता कर लूंगा। तो डायग्राम में मैंने मान लिया कहीं भी कि मान लो पार्टिकल यहाँ पर था, उसका नेट वेलोसिटी वेक्टर पाथ के टेंजेंशियल था। इस नेट वेलोसिटी वेक्टर के दो कंपोनेंट थे, एक हॉरिजॉन्टल एक वर्टिकल। इनिशियल वेलोसिटी के कंपोनेंट करके मैंने रख रखे हैं V naught by root two, V naught by root two. हम जानते हैं कि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी सेम रहती है, तो ये कंपोनेंट तो V naught by root two होगा। वर्टिकल कंपोनेंट मान लेते हैं वी वाई था थोड़ी देर के लिए। अब मैं पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन से वहां तक उस पॉइंट तक के लिए वर्टिकल अपवर्ड को पॉजिटिव मानते हुए फर्स्ट इक्वेशन लगा रहा हूं वर्टिकल डायरेक्शन में। Final velocity in vertical direction, initial velocity in vertical direction minus initial velocity, sorry V naught by root two थी, initial velocity in vertical direction minus acceleration क्योंकि जी नीचे की तरफ है, into time V naught by G. यहां से मेरे पास वी वाई कितना आ गया बच्चों, V naught by root two minus V naught. ये नेगेटिव आ रहा है, है ना, इसका मतलब पार्टिकल जो है वो इधर कहीं रहा होगा और इधर की तरफ जा रहा था। खैर कोई बात नहीं, आंसर उस पर डिपेंड नहीं करेगा, अपना आप आ जाएगा आंसर। अब मुझे पॉइंट पी के अबाउट एंगुलर मोमेंटम लिखना था। अब मैं क्या करूंगा, ये सोचूंगा कि यार पार्टिकल की जो नेट वेलोसिटी है ना उसकी एक एक कंपोनेंट के करस्पॉन्डिंग एंगुलर मोमेंटम लिखता हूं। जैसे पहले V naught by root two के करस्पॉन्डिंग एम इंटू वेलोसिटी का ये कंपोनेंट इंटू इस वेलोसिटी वेक्टर पर पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन से परपेंडिकुलर ड्रॉ करूंगा तो ये हाइट आएगी। ये हाइट है वाई डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट, उसको ऐसे लिख सकता हूँ सेकंड इक्वेशन से, initial velocity in Y direction into लगने वाला time minus half G time का स्क्वायर। और ये जो एंगुलर मोमेंटम आएगा, वेलोसिटी वेक्टर इधर की तरफ है, हम पॉइंट पी के अबाउट देख रहे हैं तो क्लॉकवाइज सेंस में आएगा, क्लॉकवाइज, ठीक है। और जो वी वाई था उसके कारण लिखते हैं, अभी तो प्लस लगाए थे, बाद में डायरेक्शन देख लेंगे। M into V Y, V Y की वैल्यू आप यहाँ से पुट कर सकते हैं एज इट इज, है ना, वो रख देना। एम वी इंटू ये वेलोसिटी वेक्टर की पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस, वो एक तरह से उतने टाइम टी में हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट, तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी इंटू वो जो टाइम बता रखा है।
और इसको अगर आप देखेंगे वेलोसिटी ऊपर की तरफ है, हम पॉइंट पी पर बैठकर देख रहे हैं तो एंटी क्लॉकवाइज आएगा इसका सेंस, एंटी क्लॉकवाइज। तो ये क्लॉकवाइज था, नीचे वाला एंटी क्लॉकवाइज है, तो ये माइनस साइन लगाकर इसका सेंस पलट दो। आप इसको सॉल्व करके देखेंगे वही आंसर आएगा जो मैंने बताया था अभी। तो आप खुद डिसाइड कर लें कि एग्जाम में अगर ये सवाल आता है या इस तरह का कोई क्वेश्चन आता है तो इसमें सीखने वाली बात क्या है कि रिजल्टेंट टॉर्क वेक्टर होता है d by d t of L vector, है ना, d L by d t, rate of change of angular momentum. चलिए आगे बढ़े, question number 29। Two bodies A and B of masses M and 2m respectively are placed on a smooth floor. Diagram बना हुआ है। They are connected by a spring. A third body of mass M, C का मास भी उतना ही है जितना A का मास है, B का मास डबल था। ये V naught speed से आता है C और लिखा हुआ है कि इलास्टिकली टकराता है, elastically. At a certain instant of time T naught after the collision, collision के बाद किसी टाइम टी नॉट पर ऐसा देखा गया कि ए और बी की वेलोसिटी सेम थी। ठीक है भाई। Further at this instant the compression of spring is found to be x naught, और उस मोमेंट पर स्प्रिंग में कंप्रेशन कितना था, एक्स नॉट। फर्स्ट पार्ट पूछा है कॉमन वेलोसिटी बतानी ए और बी की उस टाइम पर। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। जैसे ही सी वाला ए से टकराएगा, same masses elastic collision velocity interchange हो जाएगी, तो ए को तो सी की वेलोसिटी मिल जाएगी we not, और जो अपना सी वाले भाई साहब होंगे सी, उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, ए की वेलोसिटी सी को मिल गई। और ये जस्ट आफ्टर कोलिजन का डायग्राम है। बी जो है, बी अभी इस मोमेंट पर बी के पास कोई वेलोसिटी एकदम से तो आएगी नहीं, क्योंकि कोई फोर्स या इंपल्सिव फोर्स तो बी पे लगा नहीं है। अभी स्प्रिंग नेचुरल लेंथ में है, ये टी बराबर जीरो है। अब क्या होगा, ए राइट की तरफ जाएगा तो स्प्रिंग में कंप्रेशन बढ़ेगा, कंप्रेशन आएगा तो बी पर भी स्प्रिंग के कारण राइट साइड में फोर्स लगेगा, बी की स्पीड बढ़ना स्टार्ट होगी। तो जिस मोमेंट की बात कर रहे हैं, डायग्राम यहाँ बना लेते हैं। थोड़ी देर के बाद ए और बी के बीच में जो स्प्रिंग है वो बहुत बहुत तो नहीं बोलूँगा, कंप्रेस हो चुकी है ना। इन्होंने बोला है कि ये टाइम जब टी नॉट था, है ना, ये उस मोमेंट की बात थी जब दोनों की वेलोसिटी सेम थी, इसकी और इसकी वेलोसिटी सेम थी। ये सेम वेलोसिटी देखते क्या चमकेगा दिमाग में कि यार स्प्रिंग मास सिस्टम में जिस मोमेंट पर वेलोसिटी दोनों ब्लॉक्स की सेम होती है उस मोमेंट पर स्प्रिंग में या तो मैक्सिमम एलोंगेशन होता है या मैक्सिमम कंप्रेशन होता है। अब यहाँ सवाल में कंप्रेशन लिखा हुआ है तो इस मोमेंट पर मैक्सिमम कंप्रेशन था, और वो कंप्रेशन कितना है, एक्स नॉट. वो मैक्सिमम कंप्रेशन की वैल्यू दी हुई है एक्स नॉट. फर्स्ट पार्ट था कॉमन वेलोसिटी बताओ, तो मैं क्या करूँगा, ए और बी के सिस्टम पर मैं देख सकता हूँ, ए और बी के सिस्टम पर इस यहाँ से यहाँ तक के प्रोसेस में एक्सटर्नल फोर्स जीरो है तो सिस्टम का लीनियर मोमेंटम कंजर्व कर दूँगा। तो इनिशियल लीनियर मोमेंटम ए का इतना, बी का जीरो, और अभी कितना हो जाएगा, total mass into common velocity, M से एम उड़ा दो, कॉमन वेलोसिटी क्या आ गई बच्चों, वी नॉट बाय थ्री। तो कॉमन वेलोसिटी का आंसर आ चुका है। ये भी पूछा है कि स्प्रिंग कांस्टेंट बताओ, तो अब क्या करते हैं, इसी सिस्टम पर टी बराबर जीरो से टी नॉट तक मैं एनर्जी कंजर्वेशन लगा रहा हूँ। इनिशियली सिस्टम की टोटल एनर्जी ब्लॉक एम के पास इतनी काइनेटिक है ना, टू एम वाले मतलब बी के पास जीरो, स्प्रिंग नेचुरल लेंथ में थी, स्प्रिंग में स्टोर्ड एनर्जी जीरो। इस मोमेंट पे लिखते हैं टोटल काइनेटिक एक साथ लिख रहा हूँ, half total mass common speed का स्क्वायर जो कि वी नॉट बाई थ्री आ चुका था, प्लस स्प्रिंग में स्टोर्ड एनर्जी हाफ के डिफॉर्मेशन बता रखा है एक्स नॉट था उसका स्क्वायर। इस इक्वेशन से आपके पास एक ही अननोन है के, आप उसकी वैल्यू आराम से निकाल सकते हैं। ठीक है भाई, ये थोड़ा अच्छा सवाल तब बनता जब ये किसी पर्टिकुलर टाइम पर कुछ और पूछते, किसी जनरल टाइम पर, है ना, मैक्सिमम कंप्रेशन वाले मोमेंट पर नहीं, किसी और मोमेंट पर कुछ और पूछते, तो फिर ये सवाल एस एच एम चैप्टर की तरफ चल जाता। फिर हम क्या करते कि सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में जाते और सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में दोनों ब्लॉक्स को एस एच एम करता हुआ देखते। फिर एस एच एम की जो बेसिक थ्योरी है उससे हम करते हैं क्लास नोट्स में, जब क्लास में पढ़ाते हैं तो इस तरह के सवाल आपने भी किए होंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। ये जो भाई साहब है जिनका फोटोग्राफ आपको दिख रहा है, क्या आप आइडिया लगा सकते हैं क्वेश्चन की शक्ल देखकर कि ये किनका फोटोग्राफ होगा? इससे सिलेक्शन नहीं होगा वैसे आइडिया, पर फिर भी है ना। ये फोटोग्राफ है किरचॉफ, जो साइंटिस्ट है जिनके हम लॉ की बात करते हैं, Kirchhoff's current law, Kirchhoff voltage law, उन्हीं का फोटोग्राफ है ये। खैर क्या लिखा हुआ है भाई, एक डायग्राम के वन है जिसमें E F G H cell हैं जिनके ई एम एफ हैं two one three one volt respectively, और इन सेलों के इंटरनल रेजिस्टेंसेस भी गिवन है। फर्स्ट पार्ट क्या पूछा है भाई, potential difference between B and D. B और डी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस मुझे बताना है। मैं काम कर रहा हूँ, इसी डायग्राम में दिखा रहा हूँ, देखना जो ऊपर बना हुआ है। ई था दो वोल्ट का सेल, सही है, एफ है वन वोल्ट का, जी है तीन वोल्ट का और एच है वन वोल्ट का। ठीक है भाई, इनके इंटरनल रेजिस्टेंसेस यही दिखा देता हूँ। ई वाले का है टू ओम, एफ वाले का है, यहाँ दिखा देते हैं वन ओम, जी वाले का है थ्री ओम और एच वाले का है वन ओम। फर्स्ट पार्ट में पूछा था potential difference B and D के बीच में। अब मैं क्या करूंगा, ये जो ये वाली ब्रांच है, ये वाली ब्रांच <coughs> इसमें दो सेल लगे हुए हैं, दोनों सीरीज में है। उन सेलों को हटाकर एक सिंगल सेल अगर मैं लगा दूं, ये पॉइंट बी था अपना, ये पॉइंट डी अलग से डायग्राम दिखा रहा हूं, तो ये फ्लो कराना चाहता है करंट को इधर, जबकि एफ वाला कराना चाहता है उधर, तो दोनों की पोलरिटी अपोजिट है, तो नेट जो ईएमएफ आएगा उस वाली ब्रांच में वो आएगा इस तरह का वन वोल्ट का। और टू ओम और वन ओम सीरीज में है तो एक सिंगल रेजिस्टेंस थ्री ओम से दिखा सकता हूँ, है ना, ये बीच वाला टू ओम। अब आते हैं इस वाली ब्रांच को, देखो इस ब्रांच में दो सेल हैं, दोनों सीरीज में है, जी वाला तीन वोल्ट का, एच वाला वन वोल्ट का, और दोनों की पोलरिटी अपोजिट है, तो कौन जीतेगा, जी वाला जीत जाएगा, उसकी ईएमएफ की वैल्यू ज्यादा है। तो नेट जो आएगा इस ब्रांच में वो आएगा टू वोल्ट का ईएमएफ, है ना, और रेजिस्टेंस आएगा थ्री और वन के सीरीज कॉम्बिनेशन से, तो कहीं भी लगा दो इस ब्रांच में, यहाँ लगा देते हैं फोर ओम। अब potential difference between B and D तक पहुंचना है तो एक काम और कर सकते हैं, <coughs> मैं कह सकता हूं ये और ये आपस में किस तरह के कॉम्बिनेशन में है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में। तो आप चाहें तो इनका एक सिंगल सेल लगा सकते हैं, है ना, और एक सिंगल रेजिस्टेंस दिखा सकते हैं। तो चलो इसको अपन सेल के कॉम्बिनेशन से कर लेते हैं। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इन दोनों सेलों को हटाकर एक सिंगल सेल लगाना चाह रहा हूँ, तो उसका इक्विवेलेंट ईएमएफ निकालता हूँ। फॉर्मूला क्या होता है पैरेलल कॉम्बिनेशन में, E one by R one plus E two by R two and so on upon one by R one plus one by R two, और इस तरह जोड़ते जाएंगे तो ई इक्विवेलेंट है ना। जैसे नीचे वाला सेल है टू वोल्ट का, रेजिस्टेंस है उसका फोर, ऊपर माइनस लिखूंगा कि उसकी पोलरिटी अपोजिट टाइप की है, one divide by three upon one by four plus one by three, कितना आएगा, ऊपर एलसीएम आया बारह, तो चार तीन दूनी छः minus four whole divide by, नीचे एलसीएम आया बारह और सेवन आ जाएगा, बारह को लेके बारह, ई इक्विवेलेंट कितना आ गया टू बाय सेवन वोल्ट। तो इन दोनों सेलों को हटाकर अगर मैं बी डी के अक्रॉस, ये बी है ये डी है, एक सिंगल सेल लगाता तो उसकी ईएमएफ की वैल्यू होती टू बाय सेवन वोल्ट, और फोर और थ्री पैरेलल में थे उसका इक्विवेलेंट आएगा four into three upon four plus three, तो twelve by seven, twelve by seven ohm. अब इस लूप के अंदर, इस वाले लूप के अंदर फ्लो होने वाला करंट मैं लिख सकता हूं आराम से। इस लूप में टोटल ईएमएफ अपॉन, ये सब सीरीज में आ चुके हैं, ट्वेल्व बाय सेवन वाला और टू वाला, तो two plus twelve by seven, ये कितना हो जाएगा, बाय सेवन कर दूं, फोर्टीन कर दूं, तो ट्वेंटी सिक्स बाय सेवन हो जाएगा ये, twenty six by seven, seven से सेवन कटेगा, करंट आएगा वन बाय थर्टीन। तो उस लूप में जो करंट फ्लो हो रहा है वो ऐसे फ्लो हो रहा है वन बाय थर्टीन एम्पियर। तो टू ओम के अक्रॉस, मतलब पॉइंट बी और डी के बीच का potential difference, potential difference between B and D, Ohm's law से लिख दूं आई इंटू are से, तो two into one by thirteen volt means two by thirteen volt. B में क्या लिखा है भाई, the potential difference across the terminal of each of the cells G and H. हमको जी वाला सेल और एच वाले सेल के अक्रॉस टर्मिनल, अ, पोटेंशियल डिफरेंस या जिसको हम टर्मिनल वोल्टेज बोलते हैं वो पता करना है। उसके लिए काम कर लेते हैं अपन, ये डायग्राम गलत उठा दिया, ये काम आ जाएगा। नीचे वाली जो कैलकुलेशन मैंने की है ना उन सबको मैं हटा रहा हूँ, और जो हमने सेलों का कॉम्बिनेशन बनाया था ना वो सर्किट बस मैं छोड़ देता हूँ, उसकी हेल्प से हम आगे बढ़ जाएंगे। <coughs> ठीक है, देखना भाई, ये जो सर्किट आपको दिख रहा है ये वाला सर्किट, इसके अंदर मैं बात कर रहा हूँ। मान लेते हैं कि इस सेल से एक्स करंट निकल के आ रहा था, उस एक्स में से मान लो उधर की तरफ वाई करंट गया तो इधर की तरफ एक्स माइनस वाई जाएगा। अब मैं दो अलग-अलग लूप में केवीएल की इक्वेशन लगा रहा हूँ, यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ, है ना। पहले मैं इस वाले लूप में घूम कर आऊंगा, यहाँ से यहाँ, आते हैं। Two minus four x minus two times x minus y equals to zero. क्या इक्वेशन बनी? Two minus six x plus two y equals to zero, पहली इक्वेशन। अब मैं वापस यहाँ से चल रहा हूँ, इस बड़े वाले रास्ते से घूम के आ जाऊंगा, है ना। तो two minus four x plus one minus three y equals to zero, यहाँ से इक्वेशन आ गई three equals to four x plus three y, ये इक्वेशन नंबर टू। इनको सॉल्व कर लेते हैं एक बार। ऊपर से आ रहा था मेरे पास इक्वेशन वन से two equals to six x plus two y. अब इससे एक्स को एलिमिनेट करने के लिए क्या करें, इस वाली इक्वेशन को तीन से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो nine equals to twelve x plus nine y, और इस नीचे वाली इक्वेशन को दो से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, four equals to twelve x plus four y. एक में से दूसरे को माइनस कर देता हूँ, five equals to five y, y आया वन एम्पियर। वाई की वैल्यू उठाकर किसी में भी रख दो, किसी भी इक्वेशन में, वाई की वैल्यू इक्वेशन नंबर टू में रख देते हैं। वाई आया वन एम्पियर, तो वन पुट करूंगा तो एक्स आ गया जीरो, एक्स जीरो आ गया। एक्स जीरो आते ही अभी जो डायग्राम मैंने बना रखा था ना, ये एक्चुअल डायग्राम तो ऊपर सवाल में दे रखा है, जिसको अपन थोड़ा सा साफ कर देते हैं। ये एक्स करंट जो है ये है इस वाली ब्रांच का करंट जो कि जीरो आया, ये वाई करंट है इस वाली ब्रांच का करंट जो कि कितना आया था, थ्री एम्पियर आया था, वन आया था, भूल गया मैं तो, वन आया था शायद, एक बार चेक कर लेते हैं, हाँ वन एम्पियर। अब सवाल पूछा था potential difference across the terminals of each of the cell G and H, तो जी और एच में उस ब्रांच में फ्लो होने वाला करंट जीरो आया, और टर्मिनल वोल्टेज जो होता है वो होता है ई माइनस I R या E plus I R, depend करता है कि सेल अगर सोर्स की तरह बिहेव कर रहा है तो E minus I R, load की तरह बिहेव कर रहा है तो ई प्लस I R. पर यहाँ तो जी और एच दोनों में से ही करंट का फ्लो नहीं हो रहा, इसका मतलब ना तो ये सोर्स है ना लोड है, ये वाली टर्म जीरो हो गई, ये वाली I R वाली। तो इनका जो ई एम एफ था वो ही इनके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस होगा। तो जी के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस होगा उसका जो ई एम एफ है तीन वोल्ट का, एच के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा उसका जो ई एम एफ है वन वोल्ट के बराबर। बढ़े आगे, question number thirty one, steel wire of length one metre, wire की लेंथ गिवन है वन मीटर, वायर का मास गिवन है point one K G, uniform cross sectional area, area given है, लिखते रहेंगे बाद में, है ना। <coughs> Is rigidly fixed at both the ends, हमने उस वायर को उसके दोनों सिरों से ऐसे रिजिडली फिक्स कर दिया। The temperature of wire is lowered by twenty degree, हमने टेम्परेचर कम कर दिया कुछ मात्रा में। टेम्परेचर कम करेंगे तो वायर में अ, सिकुड़ने की प्रवृत्ति होगी, इसकी लेंथ कम होने की टेंडेंसी होगी। लेंथ कम होने की टेंडेंसी होगी, लेकिन हमने दोनों तरफ से दीवार लगा रखी है तो बेचारा वायर जो है टाइट हो जाएगा, इसमें कुछ टेंशन जनरेट हो जाएगी।
इसमें कुछ टेंशन आ चुकी है। फिर हमने ट्रांसवर्स वेव्स इसमें जनरेट की, है ना, by plunking, plunging the string in the middle, बीच में प्लंक करते हुए, है ना। Calculate the frequency of fundamental mode. ये तो बहुत सिंपल सवाल बन गया कि ये एक स्ट्रिंग हो गई जो दोनों तरफ से फिक्स्ड है। फंडामेंटल मोड में जब वाइब्रेशन होते हैं तो डायग्राम ऐसा बनता है, और frequency in fundamental mode V by two L होता है इस तरह की स्ट्रिंग में जो दोनों तरफ से फिक्स्ड है। वी जो है, अब यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है <coughs> कि हमने ट्रांसवर्स वेव जनरेट की है। ट्रांसवर्स वेव के लिए वी होता था root T by mu divide by two times L. Value आप पुट कर सकते हैं, मैं सिर्फ बता रहा हूँ। एल क्वेश्चन में गिवन है वन मीटर, एल की जगह वन मीटर डाल दो। म्यू, म्यू कहाँ से आएगा, अलग से लिख देते हैं। म्यू है मास ऑफ वायर या string divide by length of string, mass per unit length. Mass भी गिवन है, लेंथ भी गिवन है, मतलब म्यू भी आ गया। टेंशन कैसे निकालेंगे, उसके लिए क्वेश्चन में एक्स्ट्रा डाटा दिया हुआ है, यंग्स मॉडुलस बता रखा है, स्टील का अल्फा बता रखा है, तो इसको देखने से चमके, चमकेगा कि यार <coughs> यंग्स मॉडुलस का फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा। यंग्स मॉडुलस का फॉर्मूला लिखता हूँ, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। हम ये जानते हैं थर्मल एक्सपेंशन में बताया जाता था कि चेंज इन लेंथ टेम्परेचर में चेंज के कारण जो होती है वो होती है अल्फा एल डेल्टा टी। तो change in length by L हो जाएगा अल्फा डेल्टा टी। तो Young's modulus equals to tension by area upon delta L by L को अल्फा डेल्टा टी लिख रहा हूँ, है ना। यहां से मेरे पास टेंशन टी बोले तो टेंशन है यहाँ पर, है ना, इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, Young's modulus into area of cross section of wire into alpha delta T. ये सारी वैल्यूज क्वेश्चन में गिवन है, आप पुट कर दें और फाइनली आप इस फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के फॉर्मूले में वैल्यू डाल दें तो आंसर आपका आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। ये uniform, uniform rope of length बारह मीटर, एक रोप है जिसको हमने वर्टिकली ऐसा अटैच कर रखा है, इसकी लेंथ गिवन है, इस रोप का मास गिवन है। सेम मास नहीं, ब्लॉक ऑफ मास, ब्लॉक लगाया हमने जिसका मास है टू के जी। ये जो वायर या स्ट्रिंग है इसका मास दे रखा है सिक्स के जी, लेंथ है बारह metre. A transverse pulse of wavelength point zero six meter is produced at the lower end. हम इसके लोअर एंड पर एक वेव पल्स जनरेट करते हैं, है ना, एक सेकंड, लोअर एंड पर एक वेव पल्स जनरेट करते हैं जहां उसकी वेवलेंथ हमको दी हुई है, गिवन है। <coughs> इतना सा पूछा है what is the wavelength of pulse when it reaches the top of the rope. जब ये पल्स इस रोप के टॉप पर पहुंचेगी तो वहां इसकी वेवलेंथ लैम्डा डैश मान लेता हूं। बेसिक कंसेप्ट क्या है कि कोई भी वेव, चाहे वो स्ट्रिंग हो, चाहे वो साउंड हो या लाइट हो, ये फॉर्मूला आप जानते हैं। और ये भी जानते हैं कि फोर, सॉरी, फ्रीक्वेंसी जो है ये सिर्फ और सिर्फ डिपेंड्स ऑन सोर्स। जिस सोर्स की हेल्प से हमने उस वेव को जनरेट करा है उस सोर्स की प्रॉपर्टी है। तो हमने जिस भी सोर्स से इस वेव पल्स को बॉटम पे जनरेट करा होगा, जब ये वेव पल्स ऊपर चढ़ेगी, ऊपर जाएगी, तो इसकी फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होगी। इसका मतलब इस वेव पल्स के लिए we by lambda वो कांस्टेंट रहना चाहिए।
ठीक है भाई, ये जो v है, यहाँ पर रस्सी के केस में बात कर रहा हूँ, स्ट्रिंग के केस में वेव की स्पीड का formula root T by mu होता है, है ना। तो v बाई लैम्डा मैं लिखूंगा बॉटम मोस्ट पोजीशन पर, फिर टॉप मोस्ट पर, और ये रेशियो कांस्टेंट है तो उसको इक्वेट कर देंगे। बॉटम पे लिखते हैं, बॉटम पे स्पीड है रूट, यहाँ पर इस फॉर्मूले को अप्लाई कर रहा हूँ, टेंशन है 2 के कारण 20 न्यूटन अपॉन रस्सी का म्यू होगा कुछ, म्यू को म्यू लिख देते हैं, अपॉन लैम्डा, लैम्डा दिया हुआ उस लोकेशन पर 0.06 इक्वल्स टू, जब ये पल्स टॉप मोस्ट पॉइंट पर पहुंचेगी तो वहां पर वेव की speed v root T by mu, वहां टेंशन के लिए मैं इस पूरे सिस्टम का टोटल मास देखूंगा, रस्सी का मास था 6, ब्लॉक का मास है 2, तो रूट के अंदर टेंशन वहां हो गई 80 न्यूटन। म्यू तो रस्सी के लिए मास पर यूनिट लेंथ है, वो तो चेंज हुआ नहीं होगा, अपॉन लैम्डा वहां पर, ये आप कैंसिल आउट कर दें, इसको सॉल्व कर लें, आपके पास लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, चलो भाई आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The ionization energy of a hydrogen like Bohr atom, Bohr से याद आया कि ये है नील्स बोर, जिन्होंने बोर का एटॉमिक, जिसको हम बोर का एटॉमिक मॉडल बोलते हैं, वो इन्होंने ही सजेस्ट किया था, है ना। खैर, बोर के एटम के बारे में बता रखा है, आयनाइजेशन एनर्जी है 4 रिडबर्ग। हम जानते हैं कि कोई भी एटम अगर है, सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम की बात चल रही है, तो टोटल एनर्जी, बिल्कुल जनरल फॉर्मूले की बात कर रहा हूं, का फॉर्मूला होता है इलेक्ट्रॉन की टोटल एनर्जी का ये, जहां एन का मतलब है ऑर्बिट का नंबर। किसी एटम को आयनाइज करना है तो मुझे ग्राउंड स्टेट में रहने वाले इलेक्ट्रॉन को इतनी एनर्जी देनी पड़ती है जिससे कि वो कहां पहुंच जाए, इन्फिनिटी पर। क्या आप जानते हैं क्या n बराबर 1 में टोटल एनर्जी कितनी आ जाएगी इस फॉर्मूले से, इतनी आ जाएगी ना। n बराबर इन्फिनिटी पुट कर दूंगा तो टोटल एनर्जी क्या आ जाएगी बच्चों, 0। तो जितनी एनर्जी हमको देनी पड़ी ग्राउंड वाले इलेक्ट्रॉन को इन्फिनिटी तक पहुंचाने के लिए, जितनी मिनिमम एनर्जी देनी पड़ी वो क्या हो जाती है, आयनाइजेशन एनर्जी। तो आयनाइजेशन एनर्जी एक तरह से इन एनर्जीज का डिफरेंस होगा, तो वो कितना आएगा, 13.6 जेड स्क्वायर। इसकी वैल्यू हमको कितनी बता रखी है बच्चों, 4 into Rydberg constant. First equation आ गई अपने पास। ठीक है भाई। A part, what is the wavelength of radiation emitted when the electron jumps from the first excited state to the ground state. तो इसके लिए भी जनरल और बातें कर लेते हैं। ये एनर्जी लेवल डायग्राम में दिखा रहा हूं। ये मान लो कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी भी एन टू लेवल से जंप करके, जंप करके किसी एन वन लेवल पे आता है तो हम जानते हैं कि फोटोन निकलता है, है ना। कितनी एनर्जी का फोटोन निकलता है उसके लिए क्या करूंगा, एन टू में जब इलेक्ट्रॉन था उसकी टोटल एनर्जी लिखूंगा, एन वन में जब आ जाएगा तो उसकी टोटल एनर्जी लिखूंगा। एनर्जी में जितनी कमी आई होगी, जितना डिक्रीमेंट हुआ होगा, उतनी एनर्जी का फोटोन निकला होगा। तो फोटोन की एनर्जी, जिसको मैं एच सी बाई लैम्डा से डिनोट कर सकता हूँ, इसको ऐसे बोल सकता हूँ, energy of electron in N two level minus energy of electron in N one. आप वो जो जनरल फॉर्मूला ये वाला था ये पुट करें तो आपके पास क्या आ जाएगा, 13.6 Z square one upon N one square minus one upon N two square. ठीक है, अब आते हैं फर्स्ट पार्ट पर। थोड़ी मैं जगह बना लूँ इसको इरेज करके।
वो इक्वेशन लिख देता हूँ जो मैंने लिखी थी अभी। आयनाइजेशन एनर्जी थी 13.6 जेड स्क्वायर, जो कि कितने की वन है, फोर आर। ये अपनी इक्वेशन नंबर वन थी। ए में पूछा है कि अगर इलेक्ट्रॉन जंप करता है first excited state, first excited state मतलब क्या होती है भाई, ग्राउंड के जस्ट बाद वाली, मतलब एन बराबर टू से एन बराबर वन में आना है, तो इस फॉर्मूले में एन वन की जगह वन डाल दो, एन टू की जगह फोर डाल दो, तो ये पूरी क्वांटिटी आपके पास कितनी बन जाएगी, एन टू की जगह टू डाल दो, है ना, तो one minus one by four, three by three by four. तो इक्वेशन आएगी अपने पास H C by lambda equals to thirteen point six Z square into three by four. सही बात है, ठीक है। अब आगे आते हैं, अपन यूज में लेते हैं ऊपर जो लिखा हुआ था। मैं लिख सकता हूँ thirteen point six Z square को four R, thirteen point six Z square को क्या लिख दूंगा, फोर आर. यहां तक कोई दिक्कत हो किसी भी तरह की। और यहां से मुझे क्या पूछा था उन्होंने, वेवलेंथ बतानी थी, है ना। तो अगर आपको आइडिया हो कि thirteen point six upon H C, ये पूरा कांस्टेंट जो होता है ना, <coughs> यही रिडबर्ग कांस्टेंट होता है। तो मैं एच सी की वैल्यू की जगह क्या लिख सकता हूँ, थर्टीन पॉइंट सिक्स बाई आर। तो यहां से मेरे पास एच सी को मैं थर्टीन पॉइंट सिक्स यहाँ लिख दूं बाय are लिखूंगा, तो लैम्डा आ जाएगा thirteen point six into four, four से फोर उड़ा दूं ये वाला, लैम्डा आ जाएगा थ्री आर स्क्वायर, नहीं डिवाइड में आएगा, क्या कर रहा हूं यार ये, thirteen point six upon three R square, ये लैम्डा आ जाएगा। आगे क्या पूछा है बी पार्ट में, what is the radius of the first orbit of this atom. हमको इस जो भी एटम है उसकी फर्स्ट ऑर्बिट की रेडियस बतानी है। इसके लिए आपको बोर के एटॉमिक मॉडल में जो रेडियस का फॉर्मूला अपने पास था क्या होता है, zero point five two nine angstrom N square by Z. First orbit तो एन की जगह वन पुट कर दूंगा, जेड की वैल्यू मैं यहां से लाके पुट कर दूंगा four R by thirteen point six root के अंदर, तो जीरो पॉइंट फाइव टू नाइन और जेड की जगह लिखूंगा मैं रूट के अंदर फोर आर बाय, तो उसको रिवर्स करके लिख दूं thirteen point six by four R. आप आर की वैल्यू पुट करके सॉल्व कर सकते हैं, आर की टर्म में छोड़ सकते हैं। चलिए next question, a plano convex lens has a thickness of four centimetre. एक प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है जिसकी थिकनेस, ये होती है थिकनेस टी गिवन है four centimetre. When placed on a horizontal table with the curved surface in contact with it, एक हॉरिजॉन्टल टेबल है हमारे पास, ये ये मिरर नहीं है ना, टेबल मान लीजिए, और हमने इस तरह से रखा हुआ है कि ये बोल रहे हैं कि curved surface in contact with it, उस लेंस की जो कर्व्ड सरफेस थी थोड़ा सा ऐसे रख लेते हैं, वो टेबल के कांटेक्ट में है, तो जो प्लेन सरफेस है वो ये होगी, है ना, ये अपनी थिकनेस है 4 सेंटीमीटर। अब क्या लिखा हुआ आगे, bottom most point of the lens is found to be 3 centimetre, apparent depth of, है ना, मतलब कोई ऑब्जर्वर यहाँ से देखता है तो लेंस का जो बॉटम मोस्ट पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, उसकी जो डेप्थ दिखाई देती है वो 3 सेंटीमीटर दिखाई देती है। इस ऑब्जेक्ट से रेज ऐसे आ रही होंगी और प्लेन बाउंड्री से रिफ्रैक्शन हो रहा होगा, तो अपरेंट डेप्थ का फॉर्मूला हम जानते हैं, apparent depth equals to actual depth upon N relative. ये फॉर्मूला कब लगाते हैं, जब प्लेन सरफेस से रिफ्रैक्शन हो रहा होता है। एक्चुअल डेप्थ है 4, एन रिलेटिव होता है यहाँ पर N I by N R. N I होता है जिस मीडियम में इंसिडेंट रेज ट्रेवल कर रही है और रिफ्रैक्शन के बाद ये रेज उस मीडियम में जाएँगी, तो एन रिलेटिव होता है बच्चों N I by N R. N I है यहाँ पर लेंस वाला मीडियम जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो दिया हुआ है क्या, ये शायद पूछा होगा, फोकल लेंथ पूछिए, कोई बात नहीं, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अपन मान लेते हैं, एन मान लिया मैंने इसके मीडियम का refractive index upon N ray, N R जो है जिस मीडियम में रिफ्रैक्टेड रेज है मतलब एयर जिसका 1 है, और अपरेंट डेप्थ दे रखी है 3 सेंटीमीटर। यहाँ से मुझे एन की वैल्यू पता चल गई बच्चों 4/3। चलो लेंस के मटेरियल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता चला। आगे देखते हैं, फिर लिखा हुआ है if the lens is inverted such that plane face is in contact with the table then apparent depth of the centre of the plane face of the lens is found to be 25/8। अब हमने क्या करा, ये वो टेबल थी, जो प्लेन सरफेस है ना लेंस की, वो टेबल के कांटेक्ट में रखी और ये कर्व्ड सरफेस है, ठीक है। प्लेन सरफेस का जो मिड पॉइंट है ये, इसको अगर हम बाहर बैठकर देखते हैं तो उसकी अपरेंट डेप्थ दिखाई देती है 25/8। अब इस ऑब्जेक्ट से जो रेज आ रही होंगी वो इस स्फेरिकल सरफेस से रिफ्रैक्ट होकर ऑब्जर्वर की आँखों में जाएँगी। इसकी इमेज, ये बोल रहे हैं अपरेंट डेप्थ 25/8 थी, तो इसकी ये ऑब्जेक्ट है, इसकी इमेज जहाँ बनी वो इमेज की जो डेप्थ, ये डिस्टेंस है, ये कितनी है 25/8 सेंटीमीटर। इस बार कौन सा फॉर्मूला लगाएँगे बच्चों, N two by V minus N one by U equals to N two minus N one by R. ठीक है, इस पॉइंट को ओरिजिन मानते हुए इस डायरेक्शन को पॉजिटिव मानते हुए वैल्यू पुट करते हैं। एन टू मतलब एयर, वी मतलब minus twenty five by eight minus N one मतलब लेंस के मटेरियल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो हमको पता है फोर बाई थ्री, यू ये ऑब्जेक्ट है इसका कोऑर्डिनेट है माइनस के साथ इसकी जो थिकनेस है मतलब minus four centimetre equals to one minus four by three upon centre का कोऑर्डिनेट, इसके रेस्पेक्ट में सेंटर ये रहा, कोऑर्डिनेट हो जाएगा माइनस फोर। इसको सॉल्व कर लें एक बार, ये हो गया minus eight by twenty five और ये प्लस हो गया, फोर से फोर कट गया तो one by three equals to right side में है माइनस वन बाई थ्री और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो बारह।
अरे कुछ तो इसमें अननोन रहा होगा, ये क्या करा मैंने, अच्छा ये क्या यार कितनी बड़ी मिस्टेक कर दी। यहाँ ये जो आर था ये रेडियस ऑफ कर्वेचर था ना, इस सरफेस की रेडियस ऑफ कर्वेचर। ये डायग्राम थोड़ा मेरे से हेमिस्फीयर टाइप का बन गया, इसलिए ऐसी मिस्टेक हो गई। तो अच्छी बात है, मिस्टेक करके सीख रहा हूँ मैं भी, है ना। ये हेमिस्फेरिकल सरफेस का सेंटर जहाँ पर होगा वो डायग्राम वाइज अगर मैं देखूँ ये थोड़ा ऐसा बनेगा, वो सेंटर यहाँ कहीं पर आएगा, तो उसकी आरओसी मुझे पता ही नहीं है, वही तो पता करनी है, है ना। तो उसकी आरओसी को भी आर ही रहने देते हैं। तो कैलकुलेशन में राइट साइड में जो आएगा अपना minus one by three R. अब इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। तो मैं क्या कर रहा हूँ, लेफ्ट साइड में एलसीएम ले लूँ, तो एलसीएम कितना आएगा, 75 ले लेते हैं। तो 25 इंटू तीन मतलब माइनस का 24 प्लस 25 equals to minus one by three R. तो इधर आ जाएगा अपना one by seventy five equals to minus one by three R. R आ गया माइनस पच्चीस सेंटीमीटर, मतलब वो स्फेरिकल सरफेस की आरओसी मेरे पास आ गई 25 सेंटीमीटर। अब क्वेश्चन ने पूछा था find the focal length of lens. अब तो ये लेंस मेकर्स फॉर्मूले का सवाल हो गया, है ना। तो one by F equals to N relative मतलब लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अपॉन बाहर एयर मान के चल रहे हैं minus one into one upon R one, जैसे एक सरफेस फ्लैट थी ना और एक सरफेस स्फेरिकल थी, मान लो लाइट यहाँ से आ रही थी, है ना, तो one upon R one flat surface की R O C infinite, minus one upon R two, इसकी आर ओ सी 25 आई पर इसका कोऑर्डिनेट नेगेटिव साइड पर, लेफ्ट साइड पर होगा तो माइनस पच्चीस। तो one by F equals to ये कितना आया भाई अपना four by three minus one मतलब वन बाई थ्री, इधर से आया अपना वन अपॉन ट्वेंटी फाइव, तो फोकल लेंथ कितनी आ गई बच्चों, 75 सेंटीमीटर। ठीक है भाई, है ना, ठीक ठाक सवाल था, कोई बहुत खास तो नहीं था। आगे बढ़ते हैं, paper का last question. The rectangular box shown in the figure has a partition which can slide without friction along the length of the box. ठीक है भाई। Initially each of the two compartments of the box has one mole of monatomic ideal gas. इधर भी एक मोल गैस है, इधर भी एक मोल है, ये भी मोनोटॉमिक गैस, ये भी मोनोटॉमिक गैस। आगे देखें, at pressure P naught volume V naught temperature T naught, दोनों ही तरफ का initial pressure, initial volume, initial temperature दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, chamber on the left is slowly heated, बहुत ही धीरे धीरे हीट अप कर रहे हैं हीटर के द्वारा। Walls of the box and the partition are thermally insulated, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। पार्टीशन भी और वॉल्स ऑफ द बॉक्स भी क्या है, थर्मली इंसुलेटेड, मतलब हीट का फ्लो इनके थ्रू नहीं हो सकता। ठीक है, the gas in the left chamber expands pushing the partition. अगर हम हीटर से हीट देंगे ऐसे तो यहाँ के पार्टिकल्स को हीट मिलेगी, वो पागल हो जाएँगे, वो इस बीच के पार्टीशन को धक्का मारेंगे ज्यादा जोर से, तो पार्टीशन बहुत धीरे धीरे मूव करते हुए, क्योंकि बहुत धीरे धीरे हीट दे रहे हैं ना, स्लोली मूव करेगा।
और शिफ्ट होगा राइट साइड में। फिर आगे क्या लिखा हुआ है, the gas in the left chamber expands pushing the partition until the final pressure in the both chambers becomes इतना। तो एक बार एक काम करते हैं ना, एक रफ स्केच बना लेते हैं अपन फाइनल कंडीशन। मान लेते हैं कि वो जो पार्टीशन है वो फाइनली यहाँ कहीं आ चुका था, दोनों तरफ का प्रेशर दिया हुआ है 243 पी नॉट बाय 32 और उधर का भी 243 पी नॉट बाय 32, ठीक है। अब क्या क्या पूछा है देखते हैं। First part, final temperature of gas in each chamber, हमको दोनों तरफ का फाइनल जो टेम्परेचर है वो पता करना है। देखो टोटल सिस्टम का जो वॉल्यूम था पूरे सिस्टम का वो कितना था, टू वी नॉट, इधर भी वी नॉट था उधर भी वी नॉट था। अब फाइनली जो मैं देखूं, मान लेता हूं कि राइट साइड का जो गैस वाला चैम्बर है उसका वॉल्यूम मान लेता हूं मैं वी है, तो लेफ्ट साइड का two V naught minus V होगा भाई। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं राइट साइड वाली गैस के लिए ऐसा बोल सकता हूं क्या कि प्रोसेस एडियाबैटिक प्रोसेस है, तो उसका जवाब है हाँ, क्योंकि राइट साइड वाली गैस को देखना, बीच का पार्टीशन और ये दीवारें, ये इंसुलेटिंग है हीट के लिए, और हमने हीटर के थ्रू गैस को हीट कर रहे हैं, वो तो लेफ्ट वाली गैस थी, इसमें जो गैस है इसको तो ना हीट के मिलने का कोई रास्ता है ना इसमें से हीट के बाहर निकलने का कोई रास्ता है। तो राइट साइड वाली गैस के लिए, राइट साइड गैस के लिए कैसा प्रोसेस है, एडियाबैटिक। एडियाबैटिक प्रोसेस में पीवी की पावर गामा क्या कर देते हैं बच्चों, कांस्टेंट लिखते हैं। इनिशियल प्रेशर पी नॉट था, इनिशियल वॉल्यूम वी नॉट था, गामा दे रखा है five by three equals to final pressure है two forty three P naught by thirty two, final volume मैंने वी माना है की पावर गामा, और गामा तो दिया हुआ है फाइव बाई थ्री। इसको सॉल्व कर लेते हैं, पी नॉट से पी नॉट उड़ा देते हैं और यहाँ से मेरे पास वी की वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई, V naught into thirty two upon two forty three की पावर थ्री बाय फाइव। सही है, चेक कर लें एक बार। इसको एक काम करते हैं ना अपन ऐसे लिख लेते हैं, डिवाइड बाय कर देता हूँ, है ना। पावर में हर तरफ थ्री बाय फाइव लिख दूंगा तो मेरे पास आ जाएगा two forty three upon thirty two की पावर थ्री बाय फाइव। अब सही है शायद, है ना, चेक कर लो एक बार। अब ये two forty three by twenty three कितना होता है, कितना होगा ये, आ, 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 दस से मल्टीप्लाई करूंगा तो दो सौ तीस हो जाएगा, उसके बाद तो ऐड नहीं हो पाएगा ये, मतलब कैलकुलेशन गंदी जाएगी इसमें।
मिस्टेक तो नहीं हुई, चेक कर लें एक बार। पी नॉट वी नॉट की पावर गामा, इधर पी नॉट वी की पावर गामा, हर तरफ जो पावर है उसको मैं, अ, थ्री बाय फाइव से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो इधर वी नॉट बचेगा। फिर से लिख के देख लें एक बार, कई बार हो जाती है मुझसे गलती कैलकुलेशन में। वी नॉट बचेगा, उधर वी बचेगा, इधर two forty three by thirty two की पावर थ्री बाय फाइव, सही लिखा था मैंने, है ना। तो यहाँ से अपने पास अब ये कैलकुलेटर से अगर कैलकुलेट कर लेंगे तो मेरे पास v की वैल्यू आ जाएगी in terms of V naught. V की वैल्यू आते ही अब मैं क्या करूंगा, टेम्परेचर बताना है। इनिशियली गैस का प्रेशर पी नॉट था, वॉल्यूम वी नॉट था, मान लो नंबर ऑफ मोल जो कि गिवन है वन थे, पर एन मान लेते हैं, टेम्परेचर टी नॉट था। फाइनली राइट साइड वाली गैस को देख रहा हूं मैं, pressure two forty three by thirty two P naught था, फाइनल वॉल्यूम वी है जो कि मेरे पास यहाँ से आ चुका होगा, equals to N R final temperature T final of right side वाली गैस, है ना, ये राइट साइड वाली गैस की बात चल रही है। ऊपर से जो भी वी की वैल्यू आएगी in terms of V naught रख के दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर देंगे, उससे final temperature in terms of T naught मेरे पास आ जाएगा। लेफ्ट वाली गैस के लिए भी सेम यही काम करते हैं, pressure into volume equals to N R T naught initial condition, final pressure जो कि दोनों तरफ सेम दिया हुआ है, final volume of left side वाली गैस वो है इतना, इक्वल्स टू एन आर और टेम्परेचर मान लो टी लेफ्ट, इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर देंगे तो टी लेफ्ट भी आपके पास आ जाएगा। ठीक है, तो फर्स्ट पार्ट का आंसर आ जाएगा टेम्परेचर। एक बार इनका आंसर देखें अच्छा सा आ रहा है या कैसा आ रहा है। हाँ तो देखो बेकार आंसर आ रहा है ना, मतलब कैलकुलेशन गंदी फंसेगी, तो कैलकुलेटर, इससे मुझे लगा कि उस दौरान कैलकुलेटर अलाउ शायद होता होगा। सेकंड पार्ट क्या है भाई, work done by the gas in the right chamber. बहुत सिंपल है अब तो। राइट चैम्बर में जो गैस है उसने कितना वर्क करा, राइट चैम्बर में जो गैस है उसके लिए प्रोसेस कैसा था भाई, adiabatic. Work done by gas in adiabatic process क्या होता है, P final V final minus P initial V initial upon one minus gamma. मैं वैल्यू पुट करके छोड़ रहा हूँ। P final two forty three by thirty two P naught, V final V जो कि वी नॉट की टर्म में मेरे पास आ चुका था, P initial V initial upon one minus gamma, work done by gas on right side. यहाँ से आप सॉल्व कर लें, आपका आंसर आ जाएगा। तो ओवरऑल कहा जाए तो paper जो है वो मैं कहूँगा कि सिंपल टाइप का paper था, है ना। तो आप बिल्कुल टाइम लिमिट के हिसाब से इस क्वेश्चन, इस paper को अटेम्प्ट करें और लास्ट में आंसर है, आंसर के हिसाब मैच करा सकते हैं। मैंने लिखा है यहाँ पर लेट्स बिगिन, है ना। जनरली वैसे एंड हुआ है पर एंड होना नहीं चाहिए किसी भी चीज़ का, तो हर चीज़ अपन फिर से शुरू करेंगे, हार जाएंगे तब फिर से स्टार्ट करेंगे, है ना। ऐसे लड़ते रहेंगे, कभी ना कभी तो अपन जीत ही जाएंगे। तो टोटल मिला के जितने भी क्वेश्चन हैं मैं एक रफली बोल रहा हूँ, मेरे हिसाब से अगर आप इस paper को paper की तरह अटेम्प्ट करते हैं टाइम लगाकर, तो मैक्सिमम साइड पर टू आवर्स का टाइम आप जरूर लें। दो घंटे में इसको अटेम्प्ट करने की कोशिश करें, आंसर की से मैच कराएं और जो भी क्वेश्चंस नहीं आए हों फिर आप वीडियो को आकर जरूर देखें। ठीक है बच्चों, तो मिलेंगे फिर नेक्स्ट सॉल्यूशन में। अलविदा, बाय बाय, टाटा।